तो छात्रों जैसा कि आपको पता है, हाई स्कूल यानि कलास 10th की मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे हैं, आज आपका एक नया ध्याय है, जिसका नाम है, चैप्टर नमबर 9, भया इसका नाम क्या है किताब में जरह मैं देख लेता हूं, आप लोगों को पता है, तिरकोड मिती वाला चैप्टर है ये, उचाई और दूरी ना, उचाई और दूरी क्या कहेंगे, हाईट एंड डिस्टन्स इससे बोलते हैं, है कंसेप्ट वही, चैप्टर का नाम है तिरकोड मिती के कुछ अनुपर योग, क्या है तिरकोड मिती के कुछ अनुपर योग, तो सबसे पहले ये छोटे-छोटे कंसेप्ट देख लिजिए, आदा मिनिट में फिर हम आगे बढ़ते हैं, मुख के बात करते हैं, इसको आप सभी जानते हैं, दिखाना था नहीं, लेकिन मैं दिखा दिया, ठीक है, इसमें कुछ नहीं बताऊँगा इसके बारे में, एस सूत्र है, लिख लीजिए बस, ठीक है, चलिए, भाई फिगर देखिए अब, सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चों, इसमें उन्नयन और आउनमन कौण की, जैसा कि इस स्क्रीन पे आपको कुछ दिखा रहा है, बोलो जल्दी कमेंट करके बताऊँ आपको क्या दिखा रहा है, इस स्क्रीन पर, एक पेड टाइप का दिखा रहा है न, लेकिन रेड कलर का ऊपर कुछ घेरा हुआ है उसमें, बोलो जो पेड है, उसमें रेड कलर का कुछ घेरा दिखा रहा तुमें की नहीं, दिख रहा है न, ऐसा दिख रहा है कि उस पर कोई बैठा है, देखो बेटा आप समझना, अगर इस तरह से कहीं तुम्हें दिर से दिखे तो मान लो कि ये पेड़ है हम मानते हैं यहां क्या है यहां पेड़ है और यहां पर हम खड़े हैं भाई पेड़ नहीं है मतलब यह पेड़ की चोटी है जो रेड कलर में वो घेरा है iis kreen पए तुमहें दिखरान वयसे और हम लोग कहां रहेंगे हम लोग्जमीन पशनी कभड़ेंगे पहला साई में आसमान इसे नहें यहां खड़े आग कि अ 8 जमीन हैं यहां और मालो कि हमारी वप् Talking जिना यहां दोgrass तो अगर हम इसको देखेंगे, तो कैसे देखेंगे, भाई यहां खड़े हैं, अगर हमें आसमान में कुछ देखना तो हम ऐसे देखते हैं, बारे वह जहाज जाती है, मोधी बैठा है न, मोधी जी बैठे हैं जा रहे हैं, तो कैसे देखते हैं हम लोग, ऊपर ऐसे देखते ह हम लोग देखते हैं जहाज को या कोई भी चीज को मानलो हम जमीन पर खड़े होकर पेड़ की चोटी पर यानि पेड़ की पूलुई पर वैठे इस आदमी को देख रहे हैं जो आप देख रहे हैं बाबाजी है कि इनके बारे में बताएंगे तो जो हमारी आंक से ऐसे कोड ब onayeean code क्या है बटा वो वो क्या है Unayan code मतलब समझ पाए कि मिया उन्यकよड प्याइज इसकी रहे रि derecy합니다 Englishела समय के अ आपको इसे क्या बोलते है एंगल आफ इलोबैसन यानि उन्ने इनकोर देखो बैटा समझ ना समझ गए की नि बताओ अगर कोई डाउट है तो बताओ यानि हम जमीन से अगर आसमान में या छट पे या कुछ भी चीज को देखते हैं तो यह क्या है उन्ने इनकोर एंगल आफ इलोबैसन इसकी परिवासा कैसे लिखेंगे अगर कहीं आ गया बहना सिम्पल सी बात है लिख दीजिए जब हमें किसी बस्तू को देखने के लिए अपनी आंख को उपर उठा कर देखना पड़े मतलब दृष्ट रेखा को ऊपर ऐसे उठाना पड़े वह यह आस्मान में जहाज उलरी तो उपर उठाना पड़ेगा तो हमारी आँक से और ऊपर आस्मान में इस्थित उस बस्तू के बीच में जो कोण बनेगा वो उन्नयन कोण का लाएगा लेकिन कोण कहा बनेगा हमारी आँक पर बनेगा मतलब आँक से बनेगा तो कहने का मतलब यह है एक जामपल अगर हम आपको दिखा दें इसी में देखो तो जो कोण थीटा है यह क्या है यह उन्नयन कोण है क्या है यह उन्नयन कोण है क्योंकि अगर इस पर कोई बंदा बैठा ऊपर को देख रहा है तो क्या बन रहा है उन्ययन कोड बन रहा है ठीक है एक और देखिए इसका उल्टा औरनमन कोड एक बच्ची दिख रहे पेड़ पपी बैठी बड़ी खुस लग रही है लग रहा कोई जबर जस्ती इसको इसनु पेड़ादी है काहिए थोड़ी देर ब को देख रही हो ऐसे नहीं मतलब थोड़ी दूर पहगा तो इस बच्ची के आख से और उस सुबस्तू से जो Q рук बनेगा और वह क्या होगा और नमन कोण वोगा क्या होगा लिंख लो इदर साइड में और मन कोण होगा यहां पेदेख लीजिए और लिखी आनमन कोण mm यानि इसकी परिभासा हम लिख सकते हैं कि जब हम किसी बस्तु को देखने के लिए अपनी आँख को अपनी द्रिष्टी रेखा को नीचे जुकाते हैं तो जो कोण बनता है द्रिष्टी से और उस बस्तु से वह ओनमन होता है ठीक है एंगल आफ डिफ्रेशन यह क्या है आउनमन कोड समझ गए ना यानि किसी बस्तु को देखने के लिए अगर हमें अपनी आख को ऊपर उठाना पड़े अगर हमें अपनी आख को ऊपर उठाना पड़े ऐसे तो वो उन्यन कोड और अगर किसी वस्तु को देखने के लिए हम अपनी आख को नीचे जुकाएं से तो हमारी आख से जो कोड बनेगा वो आउनमन कोड होगा समझ गए अब इसे आप समझ गए अगर बेटा यहां पर कोई कोड बन रहा है जिसका नाम है पी तो यह पी क्या है यह आउनमन कोड है आउनमन कोड है ठीक है क्योंकि यह नीचे की तरफ को देख रहा है उपर से न आउनमन अगर नीचे से उपर देखे तो उन्यन उमीद है कि आप लोग उन्यन और आउनमन सम समझ गये इसे नोट करिए मैं सामने से हट गया हूं बहुत जल्दी करिए फटा-फट आगे बढ़ते हैं डन चलिए आगे आगे देखिए क्या दिखाने वाले हैं बच्चों इसमें एक और भी पॉइंट है इसे भी समझ लीजिए फिर हम कोईश्चन पर चलें द्रिफ्टी रेखा क्या होती है लाइन आप साइट यह भी हो सकता है कहीं आपसे पूछा जाए देखिए अभी आपने इस चित्र में उन्नयन और आउनमन कोंड देखा तो भया यह जो द्रिफ्टी रेखा का मतलब जहां से हमारी द्रिफ्टी पड़ रही है यानि यह क्या है एसी क्या है द्रिफ्टी रेखा है एस चित्र में क्या है द्रिफ्टी रेखा है कहने का मतलब इसमें हम ऐसे कह सकते हैं कि जहां से हम देख रहे हैं मालो यहां पे इनसान की आख यहां पर क्या है इंसान की आख है हाँ और यह इधर साइड को देख रही है तो वही क्या द्रिष्टी रेखा है जैसे माल लेते हैं कि हम आसमान में उड़ रहे है अरो प्लेन को देखते हैं ऐसे देखेंगे तो हमारी आख से एक डारेक्ट किरण बनती है तभी तो कोई इसको देख लिए आप लोग कोईश्टन पर चलिए कोईश्टन नमबर पहला आपके सामने स्क्रीन पर देखिए ध्यान दीजिए कोईश्टन पढ़िए ध्यान से क्या कैरा कोईश्टन में देखिए एक्सरसाइज 9.1 कच्छा 10 के अंसी आइटी गड़ी था बिटा और पेज नमबर 225 आपके बुक में दिया होगा आप अगर किताब लिएं देख लिजिए किरा कि सरकस की एक कलाकार सरकस की एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है जो अच्छी तरह फे तनी हुई है आपने अगर सरकस देखा होगा तो गाउँ में बहुत सारे मदारी ये सरकस वाले आते हैं वो लोग एक रसी को किसी खूटी से बांदते हैं या भी रसी को कहीं किसी छत से बांध के उस पर चढ़ते हैं सरकस अपना दिखाते हैं करतब दिखाते हैं लोगों इंतमाथा देखते हैं है ना ऐसे कुछ कह रहा है सरकस की एक कलाकार है जो 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है जो अच्छी तरफे तनी हुई है मतलब खीची मतलब समझ रहा है जैसे कोई खंबा जमीन पर खंबे के ऊपर रसी बांदिया रसी बांद के जमीन पर खड़ा होके सरकस वाला ऐसे खीचा है और खीचने के बाद जो बन राकॉन उसे उस पर क्या करा हो चढ़ रा रसी ठीक है ये भूमी अस्तर के साथ डोर द्वारा बना गया कोणती संस है तो खंबे की उचाई ग्यांत कीजिए मान लेते हैं ये क्या है पोल है ये खंबा है एवी को हमने क्या मान लिए खंबा है कुछ लोग बने बनाए चितर में कम समझ पा रहे होंगे तो आईये मैं उन्हें बना कि दिखा देता हूं इसको बनाते कैसे हैं देखो बेटा समझो समझो थोड़ा सा ये चितर कुष्टन दिखाना जरूरी नहीं है बीच-बीच में दिखा दूँगा आओ देखो मान लेते हैं कोई एक खंबा है खंबा मतलब एक पोल है जिस पर रसी उपर साइड में बंधी है ये मान लेते हैं एक खंबा है बई खं पीच के खड़ा है रसी को जो सरकस वाला है मतलब मदारी जो है ठीक है आगे देखना कहानी में क्या कहता है जरा ध्यान देना फिर से दिखाओं तो आपको क्लियर हो जाए मुझे पूरा उमीद है देखो करा यदी उपर बंधी मैंने बता दिया करा यदि भूमियस्तर के स कात JENN मेel जमीन है उसके साथ डोर द्वारा जो कोंड बनदा हो कितने का बन दू है о तीस हंस का subscribe रहा है तो भाइज मीन तो ऐसे है यही यही ना तो इसको खीच देते से यह क्याई मेel है इसके साथ जो Angle वह थिस का बन रहा है क्या कहरा है 10 डिगरी का जो है चाहिए यही तो कह रहे ना और ब्रक्राइथ फीर पुछ रहा हैं ávelा बूत मात की थी नाड़िए चिंट वस्क करते नियुकर के चाहिा है हमें यथए और पूल ine इतना है 20 meter है यानि हमें यह भी दिया है इसका नाम लिख दीजिए ABC कुछ भी आप लिख सकतो अपने according यह इतना हमें दिया है ठीक है हम इसका करेंगे solution यहां पर लिखेंगे बिटा हल लिको दिया है इंग्लिस वाले लिखेंगे given क्या क्या given है बाबु यहां पर देखो इसमें given है AC जो कि 20 meter है और angle C equal 30 degree है यह भी दिया है और AB की उचाई क्या है यह यह भी हमें दिया है उसमें दिख रहा है कि AB क्या है यह यह लगभग हमें दिया है इसमें अगर हम देखें और कोंड किस पर बन रहा बिटा C पर बन रहा है तो इसके सामने की बुझा लंब है और यह क्या है करड़ है आधार तो हमें दिया नहीं है यानि हमें दिया है लंब और क्या दिया बट्टा करड़ दिया है और तिरकोंड में दिया अनुपात में इसलिए मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था सुरू सुरू में दिखाया था दिखाया था याद करो साइन कॉस्त हैं सब दिखाया था साइन थीटा होता है लंब बटा करण ना होता ना बिटा होता ना बाबू तो यहां पर हम क्या लगाएंगे हम लिखेंगे sin theta बराबर क्या لمb बटे करड sin theta हम क्यों लगा रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पर لمb बटे करड दिया है لمb a b है करड a c है इनके सारे मान रख दीजिए sin theta theta की जगा पर मैटा 30 अंस का कोण बन रहा है वहाँ पर देखो तो तीसंस बंदा है तो हम थीटा पर तीफ रख देंगे ठीक है बराबर AB, ABH है और ACB है यह दिया है हमें सारे मान रखिए साइन तीसंस का मान एक बटा दो होता है देखो बाबू तुम्हें याद रहना चाहिए यह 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 चापान 20 इस तरह से इनको आप क्रास मल्टीपल कर लो क्रास मल्टीपल में तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यह तो यच इक्वल 20 यहां से यच इक्वल निकाल होगे बाबू भया तो 20 अपान 2 यानि बराबर 10 मीटर समझ गया ना यानि कितना आ गया इस जो पोल की उचाहिए कितनी आ गयी बाबू 10 मीटर समझ में आया कोईस्चन नंबर पहला कंपलीट हो गया बहुत आसान है बेरी सिंपल सा है लिख लिजिए अगर किसी को कोई डाउट है तो बताइए जल्दी करिए अगर अभी तक आपने PVR स्टडी लाबाद चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर ले और बेल आइकन प्रेस करना न भूले अगला कोईस्चन देखेंगे जाना नहीं अभी चलिए जल्दी करिए फटा फट और कलास को लाइक करना नहीं भूलना चलो नेक्स्ट कोईस्चन दिखाओ भई स्क्रीन साट ले लो जल्दी से डन अगे बढ़े दूसरा कोईस्चन आपके सामने स्क्रीन पर हजरा ध्यान दीजिए क्या कह रहा है कहरा आधी आने से एक पेड तूट जाता है और तूटने के बाद क्या करता है तूट करके नीचे को लटक जाता है और नीचे लटका हुआ जो भाग है यानि तूटा हुआ जो भाग है वो क्या करता है बाबू जमीन के साथ छूने लगता है और जमीन से तीसंस का कोण बनान लगता है तो कहरा पेड़ के पाद बिंदू की दूरी जहां पेड़ का सिखर जमीन को छूता है वो आठ मीटर है तो पेड़ की उचाई ग्याद कीजिए ऐसे समझो सीधी सी बात है जैसे आपने देखा होगा गाउं से आप लोग बिलांग करते हैं अक्सर तो जब आंधी आती है तूफान आते हैं बड़े बड़े तो पेड़ अक्सर उपर से तूट जाते हैं कुछ तो नीचे से ही तूट के समतल हो जाते हैं तो ऐसे पेड़ की बात नहीं हो रही ऐसे पेड जो तूट कर लटक जाते हैं चलिए मैं आपको figure के मादम से समझाता हूँ आईए ध्यान दीजिए देखो बेटा मानलो एक पेड है इधर साइड में देखो इधर साइड में समझो मानलो ये क्या है एक पेड है ये क्या एक पेड है अब एक किसी भी चीज़ का एक पेड है पेड ऐसे सीधा रहता है आदी आई खुबते से तुफान आया ये तूट गया कहां से यहां से मानलो ये और इसको थोड़ा बड़ा कर लो अब मानलो कि ये पेड यहां से तूट गया समझना पूरा नीचे पे नहीं तूटा आदे पर से तूटा अक्सर ऐसे पेड तूट जाते हैं जब ज़्यादा बड़े होते हैं आदी तूफान में आप जानते हो ना और तूट करके क्या हुआ बेटा ये लटक गया लटकेगा तो जमीन पे ही जाएगा कहीं आसमान में तो जाएगा नहीं आप कहोगे गुरुजी ये उपर भी खड़ा है नीचे भी लटक गया ऐसे कैसे ये मैं तूट के क्या हुआ यहां पे आ करके लटक गया एक्चुली में ये रियल में अब यहां नहीं बचा है ये तुम्हें डाट-डाट में में दिखा दे रहा हूँ समझने के लिए कि ये पहले ऐसे था यानि पहले ऐसे पेड़ था वो तूट के क्या हुआ नीचे लटक गया अब तुम कहोगे ये काहें मिला दिये इसका क्या कनेक्शन है ये कुछ नहीं है ठीक है इसमें अत्ति पत्ति होगी अपना जो भी है ऐसे क्या हुआ है टूट के लटक गया ठीक फिर क्या कहरा पहले वो भी तो देखो बई हट जा यार पेड़ पेकाया बैठिये उतर जा पूश्चन में देखो कह रहा है कि जो टूटा हुआ भाग है इस तरह से मुढ जाता है कि पेड का सिखर जमीन को छूने लगता है वो टूटा हुआ भाग जमीन पर आकर के जमीन को टच करता है पेड का जो सिखर था पहले जो चोटी थी वो जमीन को चूने लगता है और इसके साथ में तीसंस का कोण बनाने लगता है तो पहले पेड की चोटी यही तो थी जो ऊपर खड़ी थी न अब यहां से तीसंस का कोण बना रहा है किदर से बना रहा है इधर से बना रहा है जमीन यह है इसको मैं बराबर कर ले रहा हूं जिसे तुम्हें दिखाई पड़े अब इसको थोड़ा साफ कर देता हूं नहीं तुम गंदा गंदला गरा है तुम फ्यूज रहो गई इसलिए थोड़ा सा इसको clear कर देता हूं पत्ती उतीस में से निकाल देता हूं यह क्या है तीस हंस का कोंड बना रहा है ठीक है कोई डाउट नहीं नहीं चलो आगे क्या कहता है इस तरह से तूट जाता है कि जमीन के साथ में 30 हंस का कोंड बनाने लगता है कुष्टन दिखाओ फटाफट हां कर जहां पेड का सीखर जमीन को छूता है पेड के पाद बिंदू की जो दूरी है पाद बिंदू का मतलब जहां पर पेड उगा था जहां पर पेड खड़ा है वो क्या है पाद बिंदू है करा पाद बिंदू से जो पेड का सीखर है जह ठीक है आपके किताब में यह सुगा दीर यह इसक będzie यहां पूचह नज आंगे पोछा के तो ओटे हुए पेड की उचाई ग्याद कीजिए क्या करना है पेड के टूटे हुए नहीं पेड की उचाई ग्याद करना है पूरी पूरी की पेड कितना बड़ा था वही पेड की उचाई का मतलब क्या बाबू यह जितना खड़ा इसको भी निकालेंगे और जो तूट गया इसको भी निकालेंगे यानि दोनों मिला करके क्या बनेगी पेड की उचाई बनेगी यही तो बनेगी ना वैसी इसी बात है यही बनेगी आप लिखिए यहाँ पर लिखिए हल हल लिखिए यहाँ पर solution लिखिए इसका नाम लिख दीजिए ABC कुछ भी आप लिख सकते हो PQR हम लिख देते हैं अपनी सुब्धा अनुसार ABC ठीक है अब लिखिए पेड की उचाई बराबर पेड की उचाई बराबर क्या होगा बटा A B धन AC क्या होगी A B धन AC A B धन AC क्या होगी पेड की उचाई होगी क्योंकि पेड सीधा सीधा खड़ा है तूट के लटक भी गया है तो दोनों भाग उसका हम जोड़ेंगे वो क्या होगी इसकी उचाई होगी ठीक है एनी डाउट किसी को नहीं न चलो आगे क्या-क्या दिया है अब लिखिए गिबन हिंदी में लिख लीजिए दिया है क्या-क्या दिया है बाबू इसमें सबसे पहले तो हमें 20C दिया है 20C आठ मीटर दिया है और क्या दिया है कौन सी भी 30 हंस का दिया है एंगल सी 30 दिया है A, B और A, C हमें निकालना है भाई A, B और A, C अगर हमें पता हो जाए तो हम पेड की उचाई निकालने जो हमें निकालना है यही तो इसमें का मुख्य था यानि हमें क्या करना बेटा A, B फाइंड करने है A, C भी फाइंड करना है ठीक है A के तिर्भूज बना है लिखिए तिर्भूज A, B, C में कौन C बराबर Tisans भाई तिर्भूज A, B, C में कौन C क्या है Tisans है अब इसमें अगर आप ध्यान दीजिए हमें क्या निकलना बेटा A, B और A, C दोनों निकालना है तो दोनों तो एक साथ में हो नहीं पाएगा हम मानलो कि हम ए भी निकालने की कोसिस करते हैं और इसको मान लेते हैं यच है मानलो कि यच है कुछ भी मानलो आप कोई दिक्कत नहीं है या फिर ना भी मानो तब भी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है यानि फिर हमें क्या क्या मिल जाएगा ये लंब बटे आधार अगर उसको यह मान लोगे तो क्या मिल जाएगा लंब बटे आधार लंब बटे आधार किस में होता है लाल बटा कक्का सभी पढ़े हो बुढ़ागे पढ़ते पढ़ते लंब बटे आधार बेटा लाल 10 में होता है इसलिया क्या लिखोगे 10 थीटा इककल क्या होता है लंब बटे आधार यह हमारा सुत्र है तो यह हो जाएगा 10 थीटा की जगा पर 30 हंस क्योंकि वहां पर हमें तीफ दिया है और लंब लंब मतलब AB और आधार आधार मतलब इसका क्या BC ठीक है तो अभी तो हमें फिलहाल यहां पर भी मान नहीं रखने चाहिए क्योंकि हमने AB BC भी नहीं रखा तो यहां पर सिर्फ थीटा ही रख लो एक लाइन और बढ़ जाएगा बाकि डिरेक्टली आपको मान रख देना चाहिए कोई दिक्कत नहीं यह समझने के लिए मैं थोड़ा बढ़ा रहा हूं तो थीटा पर तीफ रख देंगे AB कमान यच और BC कमान आर्ठ यह कुछ नहीं दिया था ठीक है कोई दिक्कत नहीं है देखे यहां पर आप लोग कुछ कंफ्यूज होंगे कंफ्यूज का होंगे कोई कंफ्यूज है नहीं यह कमान आ जाएगा 33 कमान क्या ह बढ़ा वन अपार अंडर रूट थीन होता है ना वन अपार अंडर रूट थीन इक्कोल यच अपान आठ हल कर लोगे यहां से तो यह की बैलू जो आएगी बेटा निकाल लो यह बराबर इतना आप जानते हो क्रास मल्टिपल कर दोगे तो अंडर रूट 3 यह यह आठ क्रास मल्टिपल करो एच कमान आजाएगा दस में पहुंचे हो चलो जल्दी इतना कर लो मैं सामने से हट जाता हूं उसके बाद आगे बढ़ेंगे और फिर हम फटा पट निकालते जाएंगे जल्दी करिए हो गया इतना हम एच कमान लिख सकते हैं आठ बटा रूट 3 यहा देखे आप एक चीज ध्यान देन आपको देखो यहां पर समझना है वह क्या है कि जब हमने इस चित्र में इसको अधार लिया था इसको लंब लिया था उस समय हम इसको भी ले सकते थे करण को क्योंकि हमें यह भी तो फाइंड करना है न तो इसको अभी तक हमने क्या माना इसको आप ब Juice माना थैया है इसको TRA50मण ब्रॉन कोई दिककत नहीं कुछ भी मान लो क्या एंव और फिर आप कुछ न गालो तब ही सई है अमने क्या मान लिया брandtech d टिखे चलिए निकाल दिपश एंगे पुना जहां तक लिखे थे उसके आगे लिखो पुना तिर्भूज ABC में कौण C बराबर 30 अंस कौण C बराबर क्या होगा बिटा 30 अंस तो अब क्या लिखोगे आप साइन थीटा इक्वल देखो साइन थीटा क्यों लगाएंगे क्योंकि अब की बार हम लंब और करड लेने जा रहे हैं क्योंकि हमें A भी मिल गया अब हमें AC निकालना है तो AC निकालने के लिए हम इसको अरजाएंगे कुश्चन में तभी तो आएगा न यानि हमें करड भी चाहिए तो लंब बटे करड साइन में होता है तो साइन एंगल है 30 का और लंब कितना है जो सामने दिया है यानि AB AB अगर हम बात करें तो इसका मान हमें अल्रेडी मिल चुका है आठ बटा अंडर उड़ तीन तो हम इसको ऐसे रख देंगे अपान करड करड यानि H1 हमें नहीं पता है साइन तीस अंस कमान आप सबको पता है बिटा सबको पता है कि साइन तीस कमान एक बटा दो होता है इक्वल देखो यह फ्रेक्शन के फार्म में है H1 जो है वो क्या है फ्रेक्शन फार्म में नहीं है ठीक है इसके नीचे हम 1 लिख सकते है और लिख सकते हैं यह हल करना आपको आता है बाहर का बाहर अंदर का अंदर ऐसे गुड़ा करते हैं तो इसका multiple होगा 8 हो जाएगा नीचे इसका होगा under root 3 h1 यहां से हमें सिर्फ h1 find करना है क्या करना है h1 find करना है तो निकाल लो कोई दिक्कत नहीं इनका cross multiple हो जाएगा आपका सकते हो कि h1 into under root 3 बराबर यह 16 हो जाएगा h1 निकाल लो तो क्या हो जाएगा h1 बराबर वाइच 16 बटा under root 3 हो जाएगा h1 बराबर क्या हो जाएगा 16 बटा अंदर बुट 3 इसमें किसी को कोई डाउट है नहीं ना यानि हमें क्या मिल गया H1 भी मिल गया, क्या मिल गया ? 16 बटा, under 3 लिख लो इसको भी 16 बटा, under 3 हमें निकालना क्या था? पेड की उचाई निकालना था, यानि अगर हम ध्यान से देखें तो हमें A, B और A, C दोनों मिल गया है सुरू-सुरू में हमें लिखा था उपर देखो पेड़ की उचाई A B धने C लिखा था ना और हमें पेड़ की उचाई ही ग्यात करनी है इसको मिटा दी जल्दी करिए उसके बाद मिटा के डारेक्टली A B और A C कमार रख दो आँसर आपके सामने आगे बढ़ें चलो जल्दी आजाओ फटा फट देखिए बच्चों अगर आप इसे नहीं लिखे थे तो वीडियो को थोड़ा बैक करके फिर से लिख लीजिए अच्छा रहेगा चलिए अब हम क्या करेंगे अपना फाइनल आंसर यहां पर लिखने जा रहे हैं पेड की उचाई बराबर ध्यान देना बिटा ध्यान देना अबी कमान वहाँ पर आया तुम्हें दिखी रहा है आठ बटा रूट तीन दन एसी एसी सोला बटा रूट तीन दोनों को जोड़ देंगे जोड़ना तुम्हें बहुत अच्छे से आता है अगर हर-hर बराबर है तो अनस-अनस बड़े प्यार से जुड़ जाता है तो ये 16 आठ 24 बटा रूट तीन कभी भी अंसर अंडर रूट में नहीं लिखते हैं हर में फिर इसमें क्या करेंगे हम इसमें हम इसका हरकपर में यी करन करदेंगे अंडरूट 3 से उपर निचे गुड़ा हो जाएगा तो बेटा यह हो जाएगा 24 अंडरूट 3 अपान 3 ठीक है 3 से कट जाएगा यानि फाइनल में 8 इंटू अंडरूट 3 यह क्या होगे आंसर अब लिख देंगे क्या फाइनल होगे आंसर अथा पेड के उचाई बराबर 8 इंटू अंडरूट 3 इसी को कोई डाउट है तो बताओ इनी डाउट नहीं कोई डाउट नहीं चल्दी करिए जल्दी करेंगे जल्दवाजी नहीं अगर अभी तक आपने PBR स्टड़ी को सब्सक्राइब नहीं किया अगर आप कम समय में अच्छे से सीखना चाहते हैं क्योंकि फिरी कोर्स अगर पूरा पढ़ेंगे तो अधाइम जादा लगता है कम समय में सीखना चाहते हैं तो PBR स्टड़ी एप डाउनलोड करें और आज ही घर बैठे सीखें थोड़े ही समय में अगला देखिए कोईश्चन नंबर तीफरा देखिए इसमें क्या कह रहा है पहले तो आप लोग कोईश्चन को देखेंगे उसके बाद तब फिर समझेंगे ठीक है अध्यान दीजिए कहरा कि एक ठेकेदार ठेकेदार आप लोग जानते हो ना जो काम ओम करवाते हैं कोईश्चन पहले स्क्रीन पर आ जाए तब हम पढ़ते हैं ठीक है कहरा कि एक ठेकेदार बच्चों को खेलने के लिए एक पार्क में दो फिफलन पट्टी लगाना चाहत लेकिन यहां पर बात हो रही बच्चों की क्या लगाना चाहती है फिसलन पट्टी और पांच वर्स से कम उम्र के बच्चों के लिए वह एक ऐसी फिसलन पट्टी लगाना चाहती है जिसका सिखर 1.5 मीटर की उचाई पर हो सिखर का मतलब उसकी मतलब टोटल उचाई एक प अगर हम आपने आपको लें तो हमारा जो सिखर है वो क्या है ये खोपड़ी उपर सबसे उपर समझ रहो ना तो कह रहा कि सिखर 1.5 मिटर के उचाई पर हो और भूमी के साथ में 30 अंस का कोड बना रहा हो पहले तो हम आपको फिसलन पट्टी दिखाएंगे ये फिसलन कौन से जानवर का नाम है जो बच्चे हैं या बड़े हैं उनको भी नहीं पालूम होगा ये देख लीजी होता नहीं है बना होता जिसे उपर बच्चे बढ़ते हैं ऐसे फिसल के नीचे जाते हैं फिर उस पे चड़ते हैं फिर फिसल के नीचे जाते हैं इसी को क्या बोलत करते हैं एक बार हम प्रस्ण को फिर जल्दी से पढ़ेंगे उसके बाद हम को चलेंगे अब दूबारा को नहीं पढ़ेंगे ठीक है एक ठेकेदार बच्चों को खेलने के लिए एक पार्क में दो फिफलन पट्टी लगाना चाहती है पिसलन पट्टी क्या है मने आपको यानि तीस हंस पर लटका हो जबकि इससे अधिक उमर के बच्चों के लिए वो तीन मीटर की उचाई पर एक अधिक ढाल की इसलन पट्टी लगाना चाहती है जो भूमी के साथ में शाट हंस का कॉंड बनाएगा देखिए जितना ज्यादा कॉंड बढ़ता जाता है उतना ऐसे रेखा सीधी होती जाती है समझ रहो ना? जैसे कहीं उचान पर अगर चढ़ना है अगर उचान कम होगी तो कौन कम होगा जैसे अगर मान लेते हैं ये समतल है ऐसे समझ लो ये क्या हमार हाथ क्या समतल है अगर अगर इस पे हम ऐसे चड़ेंगे तो एंगल कम है मनलो बहुत जद्धा बन रहा होगा 10 वस या 15 का बन रहा होगा ऐसे करें तो 30 का बना ऐसे कर दिये तो कितने का बन रहा है मनलो 60 व koyt का और अगर यह एक दम सीधा हो गया तो कितने का बनेगा एंगल 90 का बनेगा मतलब पूरा-पूरा सम कोण बनेगा है ना जहां बहुत ज़्यादा उचाई होती है वहाँ पे कोण कितने का हो जाता है मतलब वही 50-60 वाट डिगरी कम से कम और अगर 60-70 डिगरी का कोण बनेगा तो कोई साधरन इंसान या कोई परकार की गाड़ी या व गुमा गुमा के बनती है उनकी तो बात अलग है लेकिन अगर किसी छद पे चड़ने के लिए सीधी सीधी ऐसे जी लगाई जाये तो तो वह लगबक 70 कोण पर बनती है लेकिन उस पर कितना ढ़ाल होता आप आप अहसास कर सकते हो है ना उस पर गिरने के बाद सीदा-फीद हाद पर सलामत नहीं बचते हैं गाहे फिला है प्षिंशन पर musical सरह कोया और मैं पहले हम बनाते हैं कि इसमें दो इस्थिति बोल रहा है दोनों हम बनाएंगे एक कहरा 1.5 मीटर की उचाई पर है एक 3 मीटर की उचाई है तो दोनों को हम corporate Будie देंगे एक में ही दोनों को बना देंगे क्योंकि हमें दिखाना है आपको आए इधर साइड में चित्र बनाते हैं यह माल लेते हैं क्या है यह तीन मीटर वाली फीफलन पड़ती है और आगे समझना थोड़ा कम बड़ी लग रहीत इसको और बढ़ा कर लेते हैं इसमें बढ दालो अंज add के मिलाया जाता इसमें कोई confirm नहीं की बना रही जल्दी खींचो फटा पट इतना ऐसे अगर आपके सामने पूरा पूरा complete हो चुका है किसी को confusion ना हो थोड़ा time जल्दी question हो जाए फिले मैंने बना दिया आपको दिखाया नहीं है न बस यही बात बोला था मैंने बना दिया आप क्या करेंगे कोई करने के पहले इसमें लिखते हैं दिया है जो जो दिया होता है उसको लिखते हैं आप लिखोगे गिबन गिबन मिन्स दिया है क्या क्या दिया है उसको मैं लिखूंगा question number यहां पर डाल दीजिए जिनको ज्यादा परेसानी है 9.1 10 चलो ठीक है इसमें अगर आप ध्यान दीजिए तो सबसे पहले तो हमें BD दिया है 1.5 पहले हम एक एक फिगर में चलेंगे पहले हम छोटके वाले तिरभूज में चलेंगे और फिर बढ़के वाले तिरभूज में तो लिख लो बेटा पहला इस्थिति बाई कह रहा था क जो पांच वर्स से कम बच्चे हैं उनके लिए जो फिसलान पट्टी है वो डेड़ मीटर वाली है और जो हम लोग जैसे बुढ़ा गए ना उनके लिए तीन मीटर वाली है तो आओ चलो यहां पर लिखो केफ नंबर फस्ट हिंदी में लिख दीजिए इस्थिति फस्ट प पांच वर्स से कम बच्चों के लिए फिसलान पट्टी की लंबाई पांच वर्स से कम बच्चों के लिए फिसलान पट्टी की लंबाई ठीक है अब लिख लेना यार लिखना मुझे बड़ा गंदा लगता है राइटिंग बनती नहीं है इनहेर किसलन पतिी की लमबाई ये हम निकाल रहें ठीक है लिखिए इसमें क्या क्या दिया है कि हो गया है यह स्थिति कने नंबर Χाइत हो गई इसको लिखने इसमें थोड़ा मुनें जल्दी कर दिया है इसको नीचे लिखो ठीक है ग्यिबन इसको नीचे लिख थोड़ा कर लो भाई ये विपर लिखना था जाद आछा रहेगा निदे इसको भी दिया है मेंलिख देंगे तो मामला गड़ बड़ जाएगा जो जो하다 लिख दो अब अगर धियान दिजिए हमें लंब दिया है और यह c-d निकालना यह कर्ड लंब और कर्ड़ में हमें क्या करने है आगे बात बढ़ानी है तो चलो कर लें फटा फट इसमें कोई दिक्कट नहीं है आज सी स्थिती में हम लोग क्या करेंगे ऐसी थिती में हम लोग क्या करेंगे वैं सिम्पल सी बात है साइन लगाएंगे लिखो साइन थीटा बराबर लंब अटे करड़ और हमें इसमें लंब और करड़ दिया भी है BD upon CD तो थीटा का मान रखतो बेटा 30 BD BD 1.5 दिया है CD कुछ नहीं दिया हमें निकालना है सारे मान रखते जाओ फटा फट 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 रखते जाओ तो बेटा यह 1 upon 2 होता साइन 30 का मान 1.5 upon CD क्रास मल्टिपल करोगे तो CD बराबर 3 मीटर आएगा क्या आएगा बाबू 3 मीटर आएगा ठीक है यानि पहली स्थिती में जो फिसलन पट्टी बनानी पड़ेगी ठेकेदार को वो 3 मीटर की बनानी पड़ेगी कितने मीटर की? 3 मीटर की चलिए स्थिती नंबर सिकंड में आगे बढ़ते हैं इसको लिख लीजिए स्क्रीन साट ले लीजिए वीडियो को करके बहुत जल्दी करिए आगे बढ़े ऊपर लिखिए स्थिती नंबर सिकंड जल्दी करिए स्थिती नंबर सिकंड देखिए स्थिती नंबर सिकंड में क्या कहता है उसमें भी जो भी दिया है जैसे भी वैसे ही लिख लेंगे इस्तिति नंबर सिकेंड के लिए बिटा पूरा पूरा लेंगे तिर्भुज एबी सी में तो एबी तीन मीटर दिया है और इसके लिए एंगल हम सी वाला ये लेंगे स्वरी साथ हंस वाला क्योंकि जो बड़े बच्चे उनके लिए साथ हंस का कॉंड बनाने को बोल रहा था इसको करेंगे इसके पहले एक इंपॉर्टेंट महत्वपुड सूचना सुन लीजिए स्क्रीन पर देख लीजिए हम आपको सावधान करना चाहते हैं अगर आप या आपके घर में कोई भी ब्राटमेंड लगवाने को सोच रहा है पूरे आल इंडिया में कहीं भी तो एट कोई सुनवाई नहीं इंटरनेट नहीं चल रहा है कोई मतलब नहीं हाँ हाँ बोलेंगे सर बस दो गंटे में गंटे में हो जाएगा होता कुछ नहीं है ताइम बरबाद करना है तो लगवा लीजिए पैसा टाम से बरबाद होगा हम आपको सुझा दे रहें फीडबेक दे घड़ने लें नोगे हैं झीर देकता है लिकोई कि अ भूठ एबी सी में k1 छी क्यरांबर साथ होerel हिका है दो वेको बंगे लंब दिया है यानि हमें A-वी दिया है और करड हमें निकालना है यानि लंब और करड की बात हो रही है तो हम इसमें लगाएंगे साइन विसले सा AB का मान कितना है तीन और करड़ AC AC हमें नहीं दी है तो हम इसका मान निकाल लेंगे चलो फटपट इसका मान अंडरूर्ट 3 होता साइन साथ का 3 बटा AC सिर्चा गुड़ा कर लो इसमें 3 कहां से आ गया क्योंकि वो दिया था ठीक है अंडरूर्ट 3 बटा 2 होता इसका मान साथ वालेगा फिर्चा गुड़ा कर लीजिए इधर साइड आईए निकाल लेते हैं तो देखो बटा इसका गुड़ा करोगे आप एक में मल्टीपल करोगे न यह हो जाएगा एसी इंटू अंडरूर्ट 3 बराबर छा इसमें कोई दिक्कत नहीं है तो यहां से हम एसी निकालेंगे तो छे बटा अंडरूर्ट 3 आएगा अब देखिए यहां पर जो अंडरूर्ट 3 है ना बेटा वो नीचे आंसर में हर में जा रहा है और हर में कभी भी आंसर में इस तरह से अंडरूर्ट लगा के नहीं लिखते हैं तो इसे उपर करने के लिए हम क्या करेंगे हर का परमेई करण करेंगे तो अंडरूर्ट 3 से नीचे दोनों में गुड़ा कर देंगे तो नीचे से अंडरूट 3 यानि रूट हड़ जाएगा तो 6×3 बटा नीचे 3 आजाएगा क्योंकि 3 का जब 3 में गुड़ा होता है अंडरूट वह दोनों में यह तीनी बचेगा दो आयागा यह कट जाया यानि AC बराबर कितना आयागा दो अंडरूट तीन इसमें किसी को कोई डाउट नहीं न यानि जो इसकी फिसलन पट्टी की लंबाई होगी वेटा कितना होगी दो अंडरूट तीन खिक है और इसकी वाली कि क्या आई थी अभी-अभी आपने देखा था मने निकाला था तीन मिटर आई थी डहती नंथे तोह इह थी ना तिन इसकी कितना होगी चोटे बच्चों वाली 3 होगी कितना होगी 3 मिटर और बड़े वच्चों sprinkle 2x10 अंडर रूट तीन मीटर ठीक है कमेंट करके बताइएगा इन दोनों में कौन सी फिसलन पिट्टी ज्यादा लंबी होगी लिख लीजिए स्क्रिंसाइट ले लीजिए आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी करिए यह कुश्चन आपका तीफरा कंपलिट हुआ चौथे कोश्च कुश्चन नंबर आठमाद इस्क्रिन पर देखिए ध्यान से या फिर आपकी किताब में पैज नंबर 226 पर है कहरा कि एक पेड़ेश्टल के सिखर पर 1.6 मीटर उची मूर्ती लगी है तो देखो बाबू पेड़ेश्टल क्या है एक परकार से एक कोई चबूतरा है अस्त चाहाताःखत जी या सर्दार भगस सिंह की हो सर्दार बलब भाई पटेल जी की हो तो मूर्ती जमीन पर तुम लगती नहीं है मूर्ती जहां लगाई जाती है कोई बनाया जाता कुछ उपर लगती है मूर्ती रखी एकिका कर हो फिदी सिखर पर 1.6 मीटर मूर्जि पर यह एक pedestal है इसे मौन लीजिए चौडा सा है यह हम जादा इसे नहीं दिखा रहे हैं लंबा करके यह मानलो क्या है इसके उपर एक मुर्टी लगी है बेटा क्या लगी इसके उपर एक मूर्टी लगी है और मूर्टी कहई रहा कि 1.6 चिंग क廷्च में मूर्ति क्या है 1.6 में आगे देखना कि भूमी करने कि एक बिंदु से मूर्ति के सिखर का जो 50 है और यहीं कि बिंदु जमीद से यहीं है क्यों ब heirदस्टर ऩूंत यहीं से तो देखो वेटा हममाल लेते हैं कि जमीन का व बिंदू यहाँ है और यह मुर्ती का सिखर ऊपर है याद रखना हाँ यह कितना है साथ हंस का है कितने का है साथ हंस का है अभी यहीं बात खतम नहीं होती और भी कुछ कह रहा है कि बिंदू से पेड़ेस्टल के सिखर का जो 99 yep 75 है वहीं पेड़ेस्टल का सिखर यह है मूर्थी का सिख बाबू अनुछ बाबू 6 हमें यह निकालना है और यह कोई बिंदू का दूरी उरी दिया है कुछ न दिया है कुछ नहीं दिया है हम इसे कुछ भी मान सकते हैं क्या मान ले हम लोग यह मान लो कुछ भी मान लो दूरी को कुछ भी मान लो चलो ठीक है फिलहाल इनकी numbering कर लेते हैं इनके नाम लिख लेत और यह जहां पर प्रेडेश्टल आके यहां पर कर रहा है यहां पर दिया है चलो देखो इसमें क्या-क्या दिया है अगर आप ध्यान दीजिए तो इसमें लंब और आधार दिया है क्या दिया बाबू लंब और आधार दिया है कि यह दिया है ना चलो मैं बताता हूं लिखिये यहां पर दिया है यहां पर लिखिये हल लिखिये दिया है इंगलीस वाले लिखेंगे गीबन क्या-क्या गीबन है बेटा इसमें अगर देखो तो एंगल सी एक जगा दिया एक इंगल का दिया है दूनों जगा दिया है और तो मुझे और मुझे सिकर करका मुर्ति का कुछाई है उसमें में जो भी दिया मोटा उब का चीज दिखalए को और हम प्रम का को करका है हाथ ही तो में हम लिख सकते हैं कि में AD 1.5m मीटर दिया है और इसमें एंगल सी दिया है एंगल सी बराबर 45 वा 30 डिग्री दो कंडिशन में अलग-अलग एंगल सी जो है वो 45 और 60 दिया है लेकिन इससे कोई मतलब नहीं है अभी ठीक है आईए सबसे पहले हम छोटे तिरभूज में लेंगे तिरभूज D, C, B में या फिर B, C, D में तो लिखो तिरभूज B, C, D में यहां पर लिखिए तिरभूज B, C, D में लेको बेटा B, C, D मतलब नीचे वाला तिरभूज B, C, D इसमें लिखो एंगल सी बराबर 45 डिग्री और B, D बराबर यच चुकि हमने माना था और B, C बराबर हमें निकालना है देखो बच्चा समझो अगर इसमें हमें B, D दिया है अगर कोण यहां बन रहा है C पर तो सामने का बुझा लंब हो गया B, D दिया है यहनि हमें आधार क्या करना निकालना है तो बिटा लंब और आधार किसमें होता है 10 में होता है तो सीधी सी बात है इतना यहां करने के बाद हमें लिखेंगे यह लिखेंगे 10 थीटा वरावर लंब बटे आधार तो लंब क्या है सामने का बुझा लंब है लंब यानि BD आधार यानि C B या फिर B C ठीक है इसमें कोई दिक्कत नहीं चलो थीटा कमान रख दो 10 थीटा कमान कितना बिटा 45 डिग्री है इक्वल बीडी बीडी याच है और यह कितना है B C इसको निकालना है 45 कमान 1 होता सबको पता है इक्वल याच अपान B C यानि हम कह सकते हैं यहां से क्रास मल्टीपल जब करेंगे तो तुम सबको पता है B C बराबर कितना आ जाएगा याच आ जाएगा हम कह सकते हैं कि B C बराबर कितना आ गया याच यानि हम इसको यह भी कह सकते हैं कि यह BC और BD बराबर हो गई बराबर हो गई न हमसे पूछा क्या था पूछा था इसी यह का मान निकालना है लेकिन यहां पर अभी कोई सलूसन नहीं निकला हमें BC का मान कितना है यह चाया है हम इसको ऐसे रहने देंगे अब आगे बढ़ेंगे ठीक है अब पूरे बढ़े तिर्भुज में लेंगे समझते चलना अब आगे कहानी क्या है समझते चलो यह इतना मैंने साइड कर दिया यह हो गया पहली कंडिशन के लिए ठीक है चलो बिटा आगे देखो अब तिर्भुज A, B, C में A, B, C में कौण C बराबर कितना है 60 हंस है देखो बढ़े वाले को लेंगे ठीक है तो जब कौण C 60 हंस लेंगे तो इसके सामने की बुजा क्या है लंब है नीचे क्या है आधार है अब यह 45 वाली लाइन से हमसे कोई मतलब नहीं रहा गया यह अभी इसको लेंगे पूरा पूरा समझे रहे हो ना यह अब हमें सिर्फ इतने से मतलब है अगर हम A, B, C में लेंगे तो हमारा फिगर एक कुछ इस तरह बनेगा समझाने के लिए बता रहा हूं मिटाना नहीं आपको ठीक है यह समझ के चलेंगे तो सामने के बुजा क्या है लंब और आधार इ क्योंकि पूरा पूरा निकालेंगे ना तो पूरा पूरा निकालेंगे तो क्या होगा भाई इसका जो लंबाई है वो 1.6 प्लस यच होगा याद रखना मैं अंदर में लिख दे रहा हूं जगा है इसलिए लिख दिया हूं ठीक है इसको ऐसे मिला लो इसको ऐसे बेमानी न जा रही है आप समझते चलो लिखो या न लिखो ओन पॉइंट 6 और ये यह दोनों को जोडेंगे तब ही तो पूरा-पूरा निकले गहा ठीक है चलो यह दिया है इसमें बेटा लंबटे आधार इसमें भी 10 लगेगा 10 थीटा इक्वल लंबटे आधार लंबटे आधार तो बैटा 10 थीटा कमान 60 है लंब का मतलब AB AB का मतलब 1.6 प्लस यच आधार का मतलब BC BC का मतलब यच ठीक है देखो बाबू इस कमान क्या है 10 60 कमान तुम सबको पता है अंडरूट 3 होता है इस कमान रख दो 1.6 प्लस यच अपान तुम ग्रास मल्टीपल करेंगेगे तो अंडरूट 3 यच इक्वल 1.6 प्लस यच आप समझना इनको आपस में घटाएंगे क्या करेंगे, शब्ट्रेक करेंगे थोड़ा सा समझना तो यह हो जायगा, अंडरूट 3 यज माइनस यज एकोल 1.6, यज कामन लेंगे, अंडरूट 3 माइनस 1 एकोल 1.6 समझते चलना यहाँ से देखो बेटा, आब हमें क्या करना है यच की value find करना है अगर हम यच निकालेंगे तो क्या होगा यह इधर जाएगा भाग में हो जाएगा final में इसके बाद हम यहां हाल करेंगे तो यच कमान हो जाएगा बेटा 1.6 अपान अंडरूट 3-1 नीचे वरकमूल में अंसर नहीं लिखते हैं इसलिए इसमें क्या करेंगे इसका जश्ट आपोजिट करके उपर नीचे गुड़ा कर देंगे अंडरूट 3-1 और नीचे अंडरूट 3-1 इसके आगे हल करेंगे अब तुम सब को पता है क्या होने वाला ह मल्टीपल करो फटा फट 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 जल्दी जल्दी कड़ालो सब को पता है इनका गुड़ा होगा तो इसमें कुछ होने वाला है नहीं है यह हो जाएगा 1.6 इंटू अंडरूट 3 और प्लस का वन नीचे देखो यह प्लस माइनस बन गया ए प्लस बी माइनस बन इसको देखो घटाएंगे तो दो आएगा आगे जगा मुझे कम लग रही ना लेकिन मैं यहां से कर सकता हूं इतनी जगा है ठीक है तो यह हो जाएगा 1.6 अंडरूट 3 और प्लस का वन अपान नीचे दो समझते चलना मैं step by step बता रहा हूं यहां के बाद मैं यहां लिखा है और यहां के बाद फिर यहां लिख रहे हैं अब दो से यह कटे का बिटा तो यह आएगा 0.8 और अंडरूट 3 धनवन यह इतना अंसर हो गया इसके आगे इसमें कुछ नहीं होगा समझ में आया इस तरह से आपका question number 8 खतम हुगा कोई doubt है तो बता दीजिए मुझे जल्द के लिए यहां उपर से हल किया यहां तक यह कमान यहां इतना आया है फिर यहां से हम इसको ले जाके इधर साइड हल किये हैं इतना और फिर आगे गये हैं ठीक है और फिर नीचे आये हैं यहां तक और यहां के बाद फिर इसको लिखें हो गया कोई दिक्कत तो बता दीजि तो एटल के बारे में बिल्कुल न सोचीं लगबख साड़े ग्यारा हजार हमारे इसमें बरबाद हुए हैं आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर अभी भी लगबख लेकिन सर्विस पूरी तरह से बरष्ट है 325 दिन की बल्डिटी बची है के बलोगरा कट जाती है कोई इसू आता है तो इनके पीछे एक लोग की डूटी लागानी पड़ती है परिसान रहोगे कोई सुनवाई जल्दी नहीं करते हैं बाद में समस्या का समधान करेंगे लेक तरह चुके हैं और इनसे परिसान हो गए धन्यवाद अगला कुश्चन देखिए परसन आपके सामने स्क्रिन पर दिख रहा है जड़ा ध्यान से देखिए पढ़िए और कोशिस करिए कि एक 80 मीटर चौड़ी सणक के दोनों और आमने सामने मतलब फिर से समझना दोनों और आमने सामने समान लंबाई के दो खंबे लगे हैं एक खंबे का जो कोण है एक खंबे से कितने का है 60 का बन रहा है और एक क्या बन रहा है तो भाई सीधी सी बात है जिदर कोण 30 हंस का बन रहा है और जिदर 60 हंस का बन रहा है यानि जो बिंदू है जिस बिंदू से कोण बन रहा है वो 60 हंस वालों के पास होगा क्योंकि जितना खंबे के पोल के पास होगा वो बिंदू उतना ही कौन सीधा बनेगा और ज्यादा का बनेगा 60 का या 90 का नबे का मतलब तो उसी खंबे के जश्ट पास हो जाएगा क्योंकि इस्ट्रेट बनेगा तो चलिए हम माल लेते हैं कोई एक सनक है सनक भाई अपको पता है इसमें कोई दिक्कत नहीं सनक तो हर को जानता है जिनकोँ मैं दिखाता हूं फील पहले देख लो फिर बताऊ देखो इधरवासाड न बटा दिखना न बाबू यहां तक दिख रहा है ठीख है तो मैं यहां पर क्या करता हूं यह एक में मैं सनक що बना बैस सनक है ऐसे ऐसे जा रही है हाँ अब कहोगे ऐसे कैसे जा रही है ऐसे जा रही है ऐसे जा रही है सनक ऐसे तो जाती ना मैं इसको भी पार्ट पार्ट में बना रहा हूं सनक अभी बनी नहीं है ऐसे जा रही सनक कहा कुझ जा रही है ऐसे ऐसे जा रही तो क्या है यह सणक कितनी चोड़ी है 80 मिटर अब आगे की कहानी समझना इस सणक के दोनों तरफ क्या है भीटा खंबा लगा है खंबा मतलब पॉल अब यह कोई 3D आकरती तो है ने कि तुम्हें खंबा ऐसे दिखा दू निकाल के यह 2D है तो इसलिए इसमें जो खंबा अगर भी दिखाएंगे आपको वह केवल आपको अपने मानसिक बुद्धी की आधार पर समझना पड़ेगा है कैसे है मैं थोड़ा दिखा देता हूं देख लो कि यह कुछ खंबे मैं आपको दिखाने की कोशिज कर रहा हूं इसक्रीन पर ध्यान दीजिए इसमें तो एक के तरफ आपको खंबा दिख रहा होगा रोड के लेकिन अगर थोड़ा और आगे देखो जो बाइक वाला जा रहा है उसके आगे देखो एक आट और रिक्सा टा किदर फैट दिखर एदर दिख रहा है तो ऐसे अगर उधर साइड भी खंबा हो और जहां पर वह बाइक है खंबे के पास बाइक दिखरे एँ तुम्हें स्क्रीन पर वहाँ से अगर कोई एख रूटी गाड़ दे एक खीली गाड़ और उसमें से खंबे केक दम ऊपर से ए डोरी बांद है और दूसरे तरब भी खंभा ईय्से डोरि बांद है तो क्या बनेगा एक क्वोण टाईब अइन अनगल बने मा상 defence आओ दिखाते हैं खंभा देख लिया तो यह बैटा क्या है यह यह है यह क्या वहीं यदर साइड क्या बैटे का यह यह Tusk як nehme और एक क्या कहा रहा है तीस हंस का बन रहा है याद रखना यह तीस का बन रहा है यह कित्ता का बन रहा है साठ का बन रहा है एक 30 का एक 60 का क्यों बन रहा है क्यों कि एक किढ़ान ज्यादा है एक कि कम है ऐसा इसमें दिया गया है ठीक है तो फिगर में आप ऐसे नहीं दिखाओ गंदा गंदा आप इस संड़क को ऐसे सीधा-फिदा मान लोगे एक लाइन में क्योंकि तिरकोड मीती में सब बना के वह नहीं दिखा जाता है स्मझे रहे हो तो यह क्या होगे आपका फिगर हो गया इतना मोटा मोटा जितना ही कह रहा था कि आगे क्या कह रहा है कुश्चन एक बार फिर से देख लो कि खंबा उंबा अटाओ बाई कुश्चन दिखाओ कह रहा था कि साणक 80 मीटर चौड़ी है रख दो कुश्चन को अभी हमें परिसान ना करो आओ यह कितना है यह 80 मीटर चौड़ी है रोड इनके अभी कोई नाम नहीं दिये गये हैं इनके नाम हो अपने अकार्डिंग लिख लेंगे कुछ भी लिख लो ए बी दी ए चलो इनके नाम लिख लेते हैं ए बी दी और ए कोई दिक्कत नहीं किसी को कुछ भी नाम कहीं भी लिख सकते हो अब देखिए कहें क्या रहा था करा कि खंबों के उचाई और खंबों से बिंदू की दूरी ग्याद कीजिए खंबों की उचाई का मतलब दोनों खंबे समान उचाई के हैं ऐसा कहा है परस्न में तो हम एक ही खंबे की उचाई निकाल लेंगे दोनों का मिल जाएगा और ये जो बिंदू सी है ना बिटा इ हम मान लेंगे यक्स, बाई कि amyak快ने कि मान लेंगे क्या मान लू इसका इधर मान लेंगे मान लो कुम बान लो हम मान लेते हैं B.C कितना यक्स है कि मान लो लुटा क्या यक्स folos यह की बचेगा? बिटा यह क्या है C है अगर हम BC को X मान लिए तो जो CD है वो कितना हो जाएगा 80-X हो जाएगा कितना हो जाएगा 80-X इसको मैं थोड़ा अच्छे से क्लियर कर देता हूँ जिसे तुम्हें कोई परकार की confusion ना रह जाए ठीक है दन चलो देखो समझो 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 यह C है बिंदू और यह कितना था 80 था क्योंकि मैं थोड़ा और दूर लिख दे रहा हूँ हमने इसको कितना मान लिया बेटा यक्स मान लिया समझना तो यह पॉइंट आपका 80-1 बचेगा यह भी समझ ना तुम अब क्लियर हो रहा है न एक तम क्लियर हो रहा है चलो ठीक है । हमें इसका अधार भी पता हो गया और और इसकी उचाई निकालनी हैं उचाई हमें पता तो है नहीं तो हम कुछ भी मान सकते उचाई को सबसे पहले हम लिखेंगे दिया है लिखो दिया है यहां इधर साइड में लिखो गीबन यह हिंदी में लिख लो दिया है क्या क्या दिया है यह हमें दिया है ऐसा कह रहा था ना कि दो खंबे हैं जिनके नाम अमने वाद डी रखा है सवरी उतर दिए है तो आप इसे सीडी नहीं बलकि दी लिखोगे ठीक है और बेटा इसमें क्या दिया है बीडी असी दिया है ये भी आप लिखोगे बीडी कितना दिया है असी मिटर दिया है यहां से अगर हम बीसी निकालेंगे तो यक्स है पीसी कितना है यक्स मीटर और इसी तरज पर अगर हम सीडी निकालें तो असी माइनस यक्स मीटर यह हमें क्या है दिया है इसमें किसी को कोई अपत्ती नहीं अब लिखो विटा आगे लिखो फटाफट लिखो तिरबूज ABC में किसमें ट्रेंगल ABC में लिखो इसमें यक्स कमान दिया है हम तो लिखो यहां पर लिखो तिर्भूज A, B, C में कौण C बरावर कितना है 60 हंस का है ठीक है इसमें एक चीज आपको ध्यान देने लाइक है कौण C कितना 60 है और हमें ये निकालना है यानि इसमें हमें लंब और आधार खुल मिला के इतना ही लगरा मालूम करड के बारे में कुछ पता है नहीं तो हम क्या करेंगे A, B निकाल लेंगे ठीक है लंब और आधार 10 में ही होता है तो 10 थीटा बरावर क्या हो जाएगा लंब बटे आधार इसमें कोई डाउट होगी तो बता देना बिलकुल भी बिटा देखो थीटा कमान 60 हंस रखोगे क्योंकि कोड 60 दिया है और लंब भाई यहां पर अगर कोड बनेगा तो सामने की बुजा लंब होगी परपेंटिकुलर होगी जो की A, B है तो हम A, B रख देंगे और आधार कुछ नहीं है यक्स था मैंने यक्स रख दिया तैंसार्ट कमान अंडरूट 3 इसके नीचे वन चुपा देंगे A, B अपान यक्स इसमें किसी को कोई डाउट नहीं न A, B कमान निकाल लेंगे बाबू यहां से A, B अगर हम निकालेंगे तो यह आएगा अंडरूट 3 इन्टू यक्स अंडरूट 3 एक्स बोल सकते हैं ठीक है यह इक्वेशन नमबर फ़र्स्ट हो गया यह पहली कंडिशन से हमने समिकरण एक पराप्त कर लिए ठीक है बेटा अब आगले ट्रैंगल में आजाओ ट्रैंगल C, D, E में ठीक है में इसमें भी दिया है आपको C, D बराबर 876 मेटर क्या दिया है, 817 एक्स मेटर है इसमें कोई डाउट नहिना थोड़ा यह गंदा लिखाई से थोड़ा सा ही कर लो 878 मैटर कीतना एक्स मेटर का और क्या करना हमें जरा ध्यान देना और समझने की कोशिस करना हम समाजना क्या दिया है क्या करना है हमें तो वही उचाई निकल नहीं है चलो चलो रखते हैं इसमें भी लंब और आधार एकदम सेम टू सेम वही है तो इसमें भी क्या लगाएंगे बैटा इसमें भी हम लोग लगा देंगे 10 ना लिखो इसमें डिरेटली सूत लगा देते हैं 10 तीस अंस इकवल लंब बटे आधार लंब है डीए क्या है वेटा डीए आधार है आधार है आपका सीडी सीडी कमान है असी माइनस यक्स मीटर इसमें किसी को एनी डाउट नहीं न चलो आगे फटा फट चलते हैं बढ़ते हैं जल्दी जल्दी से चलो वही तैंटीस कमान रख दिया आप देखो आगे इसमें ध्यान दीजिए क्रास मल्टिपल करके आप डीए कमान निकाल लीजिए को बहुत बड़ी बात तो है नहीं ठीक है बटा तो चलो यह इसका मान मैंने रखी दिया इसको एक बार ऐसे लिख लेंगे डीए अपान एटी माइनस यक्स क्रास मल्टिपल करेंगे तो इसके साथ में क्या हो जाएगा मल्टिपल हो जायागा यानि फाइनल में अगर डीए बोलें तो बटा यह हो जायागा असी माइनस यक्स अपान अंडरूट तीन इसमें कोई डाउट नहीं ना एनी डाउट नहीं देखो एबी जो है वो डीए की बराबर है क्या है बिटा एबी जो है वो डीए के बराबर है है ना इसे हम लिख सकते हैं एबी बराबर असी माइनस यक्स अपान अंडरूट ती आइसा इफलिये चुकि A B equal D E ऐसा इफलिये किया जा सकता है क्योंकि यह बराबर है ठीक है बराबर कैसे है भई A B यह है वह D E है और दोनों कहता खंबे समान उचाई के हैं दोनों बराबर है इफलियम ऐसा कर सकते हैं और यह आपका हो जाएगा बटा equation number second equation number second equation number first equation number second दोनों में देखो अगर एक पच बराबर है है ना आप लिखिए समी करन एक वा समी करन दो से इसको मैं मिटाओंगा दोनों मिटा के दोनों equation क्या करेंगे आपस में बराबर कर दिये जाएंगे ठीक है तो इनका बाया पक्च बराबर है दाहिना पक्च भी आपस में बराबर हो जाएगा ठीक है ठीक है बटा तो चलो लिख लो फटा-फट इसमें किसी को कोई दिक्कत कोई परिशानी नहीं नहीं ना इनका क्रास मल्टीपल कर लो बटा ऐसे तेरचा तेरचा गुडा कर लो वन लिख के यह हो जायागा आपका 3x बराबर 80-1 यहां से 3x प्लस x इक्कोल 80 यहनी 4x इक्कोल 80 और 20 यह दर्यों बड़बर कितना अजाएगा बीश मीटर कितना आतई 20 मिटर के नी कहीं दूरी थी रोड की खंबे से वर्यों वह कितना से 20 मिटर के नहीं एक्कार दी तो पहली बिंदारी ती रोड की खंबे से वो कितना बिंदु कि दूरी कितना 20 मीटर हो गया इग है आप यहाँ पर और अभी लिखो गया डूसरे खंबे से दो खंबे थे ना दूसरे खंबे से बिंदू की दूरी दूसरे खंबे से बिंदू की दूरी ऐसी माइनस यक्स इक्वल ऐसी माइनस यक्स कमान 20 बराबर 60 मेटर यहनि पहला खंबा 20 मेटर की दूरी पर था कितना था पहला खंबा 20 मेटर की दूरी पर था और दूसरा फार्ट मेटर की दूरी पर था वह टोटल फणक 80 मेटर चौनी थी ना असी मिटर चोड़ी थी एक 20 मीटर की दूरी पर था 60 मेटर की दूरी पर था 20 और 60 ह्ति होता है ठीक है और क्या पूछा था खंबह कि उचाई पूछा था खंबह कि उचा फूचा था ना चलोильно ठीक है कोई दिक्कत नहीं लिखो X कमान समी करन एक में रखने पर रख दीजिए X कमान समी करन एक में रखने पर समी करन एक कितना आया था बबू AB equal अंडरूट 3 X आया था X कमान रख लो भाईया 20 आया था ये फाइनल में a b equal 20 into under 13 हो जाएगा मीटर ये क्या है ये खंबे की उचाई है कोई दिक्कत नहीं कोई डाउट नहीं इसको इतना आप लोग लिख लिए होंगे मुझे उमीद है पूरा कि आप समझ गए अगर कोई डाउट है तो बताइए नहीं ना आगे बढ़ें तो इस तरह से आपका ये तो आगे देखते चलिए अगला कोईश्चन नमबर 11 आपके सामने आ रहा तुरंत बस कुछ ही छड में जल्दी करिए इसे लिख लेजिए नोट कर लीजिए अगला कोईश्चन बहुत जल्दी आपके सामने और कलास को लाइक जरूर करना बाबू बिलकुल नहीं भूलना तुरंत लाइक कर दो फटाफट कोईश्चन नमबर 11 दिखा दें चात्रों उसके पहले आपको एक जानकारी बता दें कि बहुत से चात्र परेसान है जिनको गडिद नहीं आती बेटा वहीं स्क्रीन पर देखिए दिया गया डीटियल ना निचे नमबर भी चल रहा है आप से दस तक का पूरा कंप्लेट वेसिक मैं सलुचन तो ज्वाइन जरूर कर लिए ठीक है बाकी फिर पढ़नात यूटूब पढ़ते रही है कि चलिए कुश्चन नमबर अगला बहुत जल्दी ध्यान दीजिए कापी पेन लेके बैठे हो गनी नोट कर रहा हूं ना मिस्टर नोट रहो चलो कुश्चन प्याओ प्रस्ण देखिए बहुत ही प्यार से देखिए देखियें मगर प्यार से कह रहा है कि एक नहर के एक तट पर एक टीबी के टावर उरध्वाधर्थ खड़ा है नहर जानते हो जिसमें पानी बहता है तट मतलब होता किनारा एक नहरिया क किनारे का बेटा के सिखर है इस नावर की चोटी ऊपर खोपड़ी उसका साथ हंस है और इसी तर्ट से इस बिदू से 20 मीटर और दूर जाने पर इस बिदू को मिनार के पाद से मिलाने वाली रेखा पर इस्थीद एक अन बिदू से टाबर के जो सिखर का 19 है वो 30 हंस का है मत अब जहां पर से 60 है उस से 20 मीटर और आगे बढ़ जाओ तो कितने का है कार्ठ का पता रहा है तो पूछ रहे टावर की उचाई रहे नहार की जोड़ाई कि हूं हम पांओ लेते हैं कि Pokia रहे समझना यहां पेक नावर है मख़ार का यह मुँगा पार है पियर है कि यह क्या समझना कह रहा है कि टाबर के जो है टाबर नहर के किनारे है नहरा माल लो इतना चौड़ा है कुछ तो चौड़ा हो गई तो नहर के किनारे कहीं किसी दूसरे बिंदू से माल लो नहर के किनारे का जो दूसरा बिंदू है बिटा हो कहा है यहां कहीं है करा यह कौंड कितना है साथ हंस कर्यान ही है कितने का है किस बैए जमीन के साथ नहरा जो टौबर है पह जमीन के तो होगा आसमान में तो होगा ह fare तो कितने का चलने चलन पर बीस मेटर पर बो से दिखा दूं कर दो है का कैया रहा है कहारा 20 meter चलने पर न इसी तरद पर इस बीन्दू से 20 meter दूर और इस बिंदू को मीनार के पाथ से मिलाने वली रेखा पर इस्थित एक अन्य बिंदू से यानि जो इस मिनार मनलता बर को जो रेखा मिला रही है इस बिंदू से जहां से कोण है देखो यह तो मिला रही न इसी पर 20 बीटर चल देपर यह कोण कितने का बेटा यह 30 अंस का है उल्टा हो रहा है का यह उल्टा हो रहा है न उल्टा हो रहा है भाई हम इस बिंदू से और दूर जाएंगे टाबर के पास आने को तो बोल नहीं रहा है तो देखो बेटा हमें पहले ये बनाना था ठीक है ये 60 अंस है ये 30 अंस होगा देखो जितना ज्यादा दूरी बढ़ती है जितना ज्यादा दूरी बढ़ती है उतना ज्यादा क्या प्यार नहीं बढ़ता उतना ज्यादा कोड़ गटता जाता है क्योंकि सीधा हो जाता है फ्लेट हो जाता है ये कितना 20 मीटर यह कितना 20 मिटा इनके नाम लिख लिख लिजिए कुछ भी नाम करन कर लिजिए A B C D लिख लिजिए A B इसका मान लो C इसका मान लो क्या है D समझते चलना बिल्कुल टैंसन मत लेना माने बीक हिषवा प्रफिर देखो देख त्रण के कुछिचन एक बार फिर पढ़ लुगर है फिर से पर की पर दीख कर दुबारा नहीं पढ़ाऊंगा ताबर के सिखर का जो उन्यन कोन है वो 60 हंस का है तो कह रहा है कि आगे क्या कह रहा है फिर से पढ़ना आगे पढ़ना इसी तट पर इस बिंदु से 20 मीटर दूर मतलब जो बिंदु था यह है यहां या और दूर नजदिक नहीं याने को बोला दूर इस बिंदु को मिनार के पाद से मिलाने वाली रेखा पर इफ्थित एक बिंदु से टाबर के जो सिखर का उन्यन कोण है वो तीस अंस हो जाता है ठीक है यहां से 20 मिटर और दूर आया और इसी रेखा पर याद रखना जो इसके पाद को मिलाती यानि पदचिन को मिलाती है ठ ठीक है चलो आजाओ फटा फट कोईस्टन पर आजाओ ये को सिक्षो बेता हममाल लेते हैं कि यह आपका य 파ॉल मीन चोड़ा है एक मितर इसमीर कर श हिरा ह anno कि हम्ममितर है हम याम लेते हैं हमें एंच मीटर है समझते चलना ठीक है आगे बढ़गे कि चलो हमें कुछ पता है नहीं इसमें हमें कुछ दिया है हम लिख लेंगे गीबन है कुष्टन नमबर आपका कौन सा पता बेटा 11 नमबर है कुष्टन नमबर 11 इक्सरफाई 9.1 और गलाइफ 10th मैट्स ठीक है डटन आओ आगे आओ बड़े में इसमें हमें क्या क्या दिया कि धियर में जड़ाद ध्यान दिजी एक करना हमें pc भी भी दिया dale school क्या हमें नहीं पाता था हां Angle C दिया है Angle C 60 दिया है Angle D दिया Angle D 30 दिया है और क्या दिया है बहुत कुछ तो दिया है इसमें और और क्या चाहिए माना टावर की विटाई बराबर A B लिख लो माना मिटाना पड़ेगा आगे माना टाबर की उचाई AB बराबर यच मीटर यह हमने मान लिया ठीक है? डन कोई दिक्कत नहीं और BC बराबर यक जो भी दिया है हमने लिखी दिया इसमें कुछ करना है नहीं अब अगर हमें टोटल निकालना हो BD तो क्या आएगा वही अगर हमें BD निकालना मिटा तो क्या आएगा वही सीदी सी बात है BD पूरा पूरा जोड़के आएगा ना और यहां पर लिख देंगे BD बराबर 20 माइन प्लस एक्स मीटर इसमें कोई दिक्कत नहीं नोटन सन चलो आप यहां पर ध्यान देना तिर्भूज A, B, C में छुटे वाले में जिसमें 60 हंच कोण बन रहा है उसपे धोड़ा सा नहीं और देखना क्या कहता है चलो लिखो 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 तिर्भूज ABC में यहां पर लिखो तिर्भूज A, B, C में कौण C बराबर साथ हन्स कौण C बराबर साथ हन्स दिखो बिटा समझ न अगर कौण C पर बन रहा है तो सामने की बुजा लंब होगी परपेंडिकुलर होगी नीचे बेस होगा यहनि लंब बटे आधार न तो क्या लिखेंगे हम लंब बटे आधार यानी AB अपान BC फिक है तो लिखेंगे पहले 10 थीटा के जगा पर 60 हंस है याद रखना थीटा के जगा पर 60 हंस है डारेक्टली मान रखेंगे और लंब लंब यानि की आगे का भुजा AB upon BC यानि यक्स ठीक है इसमें किसी को कोई दिक्कत परिसानी नहीं न चलो ठीक है Don't worry ऐके? भीता यह अन्डेरूट 3 बराबर यह अपधान यक्स हमें क्या निकालना है यहां से हम्? क्या निकालना था भowie हम perfect है यह कमान निकालना था न शक्राथ लो मम्World अधर बराबर यह अन्डेरूट 3 जब रहा हम यहां क्या को गंदा लिखता है हम हम अंडरूट 3x इको इसा नंबर फास्ट हो गया इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना चलो फट से लिखो हो गए इतने अब हम दूसरे में देखेंगे तिर्भूज ए बी डी में यानि फूरा फुल वाले में ठीक है चलो इसमें भी कर लेते हैं पिर भूझ ए भी डी में यहां उपर आ जाओ यहां पर लिखो कि मज़ते चलना यह देखो इतना मैंने किया था इसको मैं ऐसे हटा दे रहा हूं है शुपा दे रहा हूं इधर चलूगा फिर भूझ ए बी डी में हो में ए इसमें भी एंगल डी क्या है एंगल D 30 है BD 20 प्लस X है ठिक है और A, B यह अच मीटर है इसमें भी लगा देंगे वही वाला फरमूला कौन सा जो अभी तुम पढ़े हो इतना दिया है तो यहाँ फाइड में जगा नहीं नीचे इफले इधर लिख देता हूं चलो यहीं फिले लिखता हूं तो 10 यहाँ पर 30 हंस का कौन बन रहा बेटा लंब बटे आधार यह यह चापान 20 प्लस X यह चापान क्या हो जाएगा 20 प्लस X इसमें कोई दिक्कत किसी को नहीं ना चलो यह हो जाएगा यह चापान 20 प्लस X इतना हल करने के बाद में हम यहां आएंगे आगे दिख रहा ना तुम्हें कि नहीं दिख रहा ना भाई ठीक है इसके आगे हल करेंगे देखो बिटा समझते चलो। हमने यहां से लेकर के यहां तक हल किये हैं फिर यहां हल किये हैं और फिर इधर हल कर रहे हैं समझते चलना इस्टेब बाइ-स्टेब तो तीस संस कमान एक बटा रूट तीन रख देंगे और याच अपान 20 प्लस एक्स ग्रास मल्टीपल करेंगे बिटा तियो हो जायेगा 20 प्लस X इक्वल अंडरूट 3 इंटू H हमें क्या निकालना था? H कमान फाइंड करना था? क्या निकालना था? पहले ये बताओ हमें H का इमान तो निकालना था न? H कमान निकालो न रोंका किफने है 20 प्लस X अपान अंडरूट 3 बराबर H इक्वेशन नमबर सिकेंड आप ध्यान दीजिए H कमान वहाँ भी आया है यहाँ भी आया है तो बिटा क्या करेंगे? दोनों इक्वेशन से इनको आपस में बराबर कर लेंगे ठीक है? अब निचे लिखिए समी करण 1 वा समी करण 2 से ठीक है? दोनों को इक्वेशन कर लो दोनों H के मान है तो दोनों को हम बराबर कर सकते हैं तो अंडरूट 3 एक्स इक्वेशन टॉंटी प्लस एक्स अपान अंडरूट 3 दिर्शा गुड़ा करेंगे समझते चलना यहां के बाद यहां आ रहे हैं तो बेटा यह 3 एक्स 20 प्लस एक्स तो 3 एक्स माइनस एक्स इक्वेशन टॉंटी यह हो जाएगा एक्स बराबर 20 अपान टू एक्स कमान कितना आएगा 10 मीटर कितना आगया 10 मीटर कोई दिक्कत किसी को कोई परिशानी नहीं न पटापड लिखो इतना यानि हमें क्या मिल गया हमें नहर की चौड़ाई 10 मीटर मिल गई कितनी मिल गई बेटा 10 मीटर मिल गई लिख लिए कोई दिक्कत नहीं चलो ठीक है अब लिखो आता नदी की चौड़ाई यक्स बराबर 10 मीटर नदी थी कि नहर थी जो भी था ठीक है लिख लिया लिखो आता नहर नहरी था नहर की चौड़ाई यक्स बराबर 10 मीटर आगे लिखिए यक्स कमान समी करन एक में रखने पर इतना हो गया मिटा देता हूं नहीं लिखे हो तो फिर से बैक करके लिख लो लिखो यक्स कमान समी करन एक में रखने पर बेटा समी करन एक में अगर यक्स कमान रखोगे न तुम तो तुम्हें यक्स कमान मिल जाएगा य यहाँ दिकھ रहे हैं लिखो x का मान समी करण 1 में रखने पर so H ur之 16 18 12 16 19 20 इंस यह हो गया अनसर याने इसकी क्या हो गई मुचाई हो गई ठीक है कोई डाउट है नही नहीं ना कोई डाउट है तो बतादो कमेंट कर गए आगे बढ़ें फटाफट चलो जल्दी चलो फटाफट चलो कोई दिक्कत नहीं जल्दी इसको लिख लेजिए या फिर स्क्रीन साट ले लीजिए आपके पास पूरे परयाप तो टाइम है हमने पूरा कोश्चन सिस्टम स करवाया उमीद है कि आपको समझ में आया होगा आगे बढ़ें 12 नंबर और 13 नंबर बहुत आसान है आप होमवर कर लेना ठीक है बच्चों तो आज हम 14 नंबर कोश्चन आपको बताएंगे ठीक है सही है ना किसी को कुछ कहना है तो बता देना चलिए 14 नंबर कोश्चन है लकड़ी नहीं है कुछ लोग लड़की को लकड़ी पढ़ लेते हैं गलप है चलिए 1.2 मीटर लंबी लड़की भूमी से 88.2 मीटर की उचाई पर एक 36 रेखा में हावा में उड़ रहे गुबारे को देखती है 36 रेखा का मतलब ऐसे ऐसे ठीक है लंबवत का मतलब ऐसे ठीक है 36 रेखा में क्या कर रहे है गुबारा कोड़ते देख रही किसी भी छंड लड़की की आँख से गुबारे का जो उन्यन कोण है वो साठंस है कुछ समय बाद उन्यन कोण घटकर तीस हो जाता है क्योंकि गुबारा और दूर चला जाएगा लड़की के मालों सिर के उ घटकर तीस हो जाता है इस अंतराल के दौरां गुबारे दौरा जो ताएं की गए दूरी है वह आपको ग्यात करनी है चलिए कर लेते हैं बहुत आसान है बच्चों पहले फिगर बनाएंगे देखो मान लेते हैं कि लड़की यहीं कहीं है देखो मैंने लड़की सही बनाय आसमान में कोई गुबारा उड़ रहा है जिसे यह देख रही है तो मो की गुबारा यहां कहीं उड़ रहा है इसे यह देख रही है और यह क्या करता है 36 रेखा में उड़ रहे गुबारे को देखती है यानि यहां से यह लरकी मानलो यह इसका आँख है यहां इसका तल है तो यहां से यह ऐसे क्या करती है उपर उड़ रहे गुबारे को देखती है आगे देखो क्या कहता ध्यान देना इसके बाद कहे रहा कि कुछ समय बाद गुबारे से 60 हंस का बन दा है और देखना अगे गोड तो 60 हंस बन दा है लेकिन इतना ही नहीं crying कहे रहा being कि कुछ समय बाद उन्नेन कोंड घटकर 30 अंस हो जाता है यानि भाई गुबारा जो है कुछ समय बाद क्या होता है कहीं और दूफरी थोड़ी और दूर चला जाता है तो समझना पहले गुबारा यहां था फिर वो गुबारा कहां आ गया यहां आ गया लेकिन ध्यान रहे उचा जो है उतना ही है इसका किवल यह कोंड घटके अब कितना हो गया बचवा यह 30 अंस का हो गया कहां से बन रहा था कोंड यहीं से बन रहा था इसके आंक से ही यह पहले 60 बन रहा था फिर कितना बन गया यह 30 अंस हो गया आप को गया ऐसे कैसे कोंड बन रहा है ऐसे बन रहा है गुबारे की जो जमीन से उचाई है देखो आपके question में दिया है भूम इसे उचाई जो है कितना है 88.2 मीटर है यानि हम माल लेते हैं यह क्या है जमीन है यह माल लेते हैं जमीन है अब यह जमीन कहां तक गई है कुछ पता नहीं है पूरी जमीन है तो गुबारा की जो यह है यह जो है बाबू वह 88.2 मीटर है यही तो बोला था ना जमीन से उचाई कितना 88.2 है तो यह इसको भी हम यहां मिला देंगे हमारा तिरबुच बनेगा तो यह भी 88.2 मीटर हो जाएगा ठीक है अब समझते चलना तुम बिलकुल टेंसन मत लेना देखो बेटा यहां से समझ हो अब थोड़ा इसमें गलत हुआ है गलत का हुआ है गलत का हुआ है देखो जमीन से गुबारा की उचाई है 88.2 तो यह उचाई यही से नहीं है लडग की जमीन पर ही ख़ड़ी है आसमान में तो खड़ी नहीं है लड़की जमीन पर ही खड़ी है न तो यह इसकी उचाई है वास्तों में यह 88.2 जो है बेटा बाबू समझना यह समस्ति न यहां तक है समझ में यहां लेंकर करके यहां तक की जो उचाई वह 88.2 है आगे समझना अब लड़किया क्यों चाई क्या है 1.2 है आपको देखने में 1.2 ज्यादा लग रहा होगा यह कम लग रहा होगा लेकिन यह ऐसा माना गया ठीक है तो भाईया हम कह सकते हैं बाबु कि यह इतना 1.2 है बोलो कह सकते हैं 1.2 मिटर है क्योंकि लड़किया 1.2 मिटर लंभी है तो जब हम टोटल से 1.2 घटा लेंगे तो हमें यह कितना मिलेगा रियल में हमें जो यह मिल जाएगा वह 87 मिल जाएगा बोलो तो बोल रहे हैं कि नहीं पर 80 मिल जायेगा ना यानि हमें जो मेर हमें जिसका काम है वो कितना 87 है इनके नामकरान कर दीजिए मानलो की AB हो गए इनको CD मानलो हां इनको ABC मानलो इसको इसको D और E मानलो चलो, आप समझते चलना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, फिगर बन गया, देखो बटा कुछ चीज़ें यहां दिखाने के लिए भी बनानी पड़ती है, तोटल 88.2 मींटर था, इतने की दूरी 1.2 थी, इसमें से घटा दिया, तो यह 80 से बना गया, इतने में कोई दिक्कत नह आप कुछ चीज़ें हम लिखेंगे, जमीन से गुबारे की उचाई बराबर, यहां हल कर सकते हैं, उपर लिख सकते हैं न, यहां पे आप लिख लो हल, फिगर आप पहले बना लेना चाहें तो अच्छा रहेगा, लिखो, जमीन से गुबारे की उचाई बराबर, गुबार लड़की की उचाई बराबर लिख लो बाबू लिख लो लड़की की उचाई बराबर 1.2 मीटर तो अब आप D.E. निकालोगे तो कितना आएगा बैटा D.E. बराबर 88.2 माइनस 1.2 इक्वल 87 मीटर इतना सभी को समझ में आया इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं चलो अभी हमने कुछ नहीं किया सिर्फ जो दिया था जैसे वह ऐसे लिखाया बस अब हमें जो निकालना है मूं उस पे आगे बढ़ेंगे ठीक है आप थोड़ा गौर करना जो निकालना बेटा समझना हमें फाइंड क्या करनी है कह रहा था कि गुबारा की बीच की दूरी गयात की यह मतलब यह हमें B.E. निकालना है गुबारा पहले यहां उड़ रहा था यहां से उड़के यहां आ गया तो कितनी दूरी आया यह हमें निकालना है हमें गयाओ और यह पता हो गया कॉन हम लिखेंगे तिर्भूजे एबी-सी में यहां लिखें तिर्भूजे अबी-सी में इसकृर में कॉंड C एप translates एक इसलम्ग डिया है और आधार आधार यानि बी-सी कि हमें नहीं पता है तो इसमें很 क्या लगाएंगे लंब बटे आधार न तो टैन लगेगा लगा दो कौन साथ हनस है लंब बटे आधार लंब यानी एवी आधार यानी बीसी चलो फटा-फटा सारे मान रख़़गा जैसे डी एटी सेवन है तो यह भी उतना ही होगा क्योंकि दोनों की उचाहिए बराबर थ और 1060 कमान अंडरूट तीन होता है तो हम कह सकते हैं इसकी जगह पर 87 अबान बीसी क्रास मल्टीपल कर लो बेटा इसमें तिर्छा गुड़ा हर कोई करना जानते हो इसमें कोई दिक्कत नहीं हम बीसी बराबर कितना आएगा 87 अपान अंडरूट 3 अंडरूट 3 नीचे नहीं लिखेंगे उत्तर लिखते समय तो ऊपर नीचे क्या करेंगे रूट 3 से गुड़ा कर देंगे यह फाइनल में आ जायेगा बीसी बराबर देखो यह कट भी जायेगा 87 इंटू अंडरूट 3 पान तीन लिखें देखो यह तीन दून अच्छा तीन नवा सत्ताइस तो बीसी बराबर 29 अंडरूट 3 आएगा बीसी कितना है 29 अंडरूट 3 यानि हम कह सकते हैं कितना आ गया 29 अंडरूट 3 हमें बीसी मिल गया अब हम बी इभी निकाल लेंगे कैसे निकलेगा बताता हूं इसको इक्वेशन नंबर फाइस्ट मान लीजिए फिर आगे चलते हैं अगले बने हुए तिर्भुज पूरे बढ़के वाले में लेंगे DEC में DEC में इसको लिख लीजिए मिटाता हूं मैं इसे इतना यह मिटाओंगा जितना हल है जल्दी लिखो होगे अडन आगे चलिए चलिए इसको भी हम वह ऐसे ही कर लेंगे जैसे उसको कर रहे थे इक्तम सेम तुसेम वह ऐसे ही करेंगे देखो बेटा आप तिरभूज DEC में देखेंगे ठीक है यहां पर लिखो तिरभूज DEC में देखो इसमें भी कोंड सी बरावर कितना दिया है बबुआ तीसंस दिया है ना बेटा ऑगया अब इसमें अगर आ घॉर करो अगर करों तीज पर बन रहा है इसके सामने की फ्रीग, म्रा अधार याली हमें लंब अधार दिया है नम अधार टैन में होता है और कोंड कमांड थीघ बराबर लम बटे आधार लंब सामने की ढर डुज सकते हो ठीक है तिए अगर डी एपान सी इए इन तीस कामान वन अपान रूट तीन इक्वाल डी एकामान आप सबको पता एटी से बनाया था तुम सब देखर हो एटी से बन है अपान सी इए देखो भाया सी इए या फिर ए सी जो भी कहो इसे पढ़ लो यह पूरा निकालने के लिए हम क्या करेंगे भाया हमें पूरा निकालना है हम यह और यह जोड़ देंगे यह और यह जोड़ देंगे यह जोड़ देंगे ना भाय सही बोल रहा हूं ना बी सी में ए जोर देगे? या फिर हम ऐ ऐसा है सकते हैं अगर में सिर्फ बी ए निकालना है अगरमें शिर्फ बीeli कालना है तो हम सीट से विली गटा देंगे यह भी कर सकते हैं लेकिन वह बाद में करेंगे बाद एतीयर परग़ा करो है तो सीट में बराबर मिल गया पूरा-पूरा बढ़का वाला हमें मिल गया अब हमें काम कर सकते हैं हमें यह पूरा-पूरा मिल गया इसे हम कह सकते हैं 87 अंडरूर 3 यानि यह पूरा-पूरा हमें मिल गई पूरी-पूरी और यह भी मिली है हमें यह निकालना भाई या बी-ई तो बी-ई निकालना तो यह 87 अंडरूट 3 माइनस अभी अभी जुआया था 29 अंडरूट 3 गटा लो 29 अंडरूट 3 देखो यह रूट 3 रूट 3 वाला दोनों में समान है इनके करड़ी गज्जु है घड जाएंगे 17 में से 98 और 7 में से 2 गया 58 बनाएगा यानि 87 से 29 गटा लोगे बेटा तो 58 आएगा अंडरूट 3 यह आगया आपका बी ई और हमें क्या करना था बी ई ही निकालना था इसमें किसी को कोई डाउट नहीं न इस तरह से बेटा आपका यह पूरा कॉश्चन कंप्लीट हुआ अगर आपके मन में कोई सवाल है कुछ भी कहना है तो अब आप कमेंट कर सकते हो ठीक है अगले कोश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी ध्यान दीजिएग अगला कोश्चन बहुत जल्दी देखिए इसक्रिंसाट ले लिजिए लिख लीजिए अभी तक पीवियर स्टडी सब्सक्राइब निके बेटा तो तुरन सब्सक्राइब कर लो जिससे की फिरी फिरी पढ़ सको घर बैठे अगला कुश्चन दिखाएंगे उसके पहले एक प्रॉबलम होती है केबल अगरा कट गई इंटरनेट डिसकनेक्ट हो गया इनकी कोई सुनता नहीं है आप परिसान रहोगे आपका बिजनेस चोपट हो जाएगा इनके चक्कर में इनका इंटरनेट सही चले इसके लिए आपको एक दो करमचारी रखना होगा तो ऐसा इंट इंटरनेट क्यों ही उच करेंगे भाई हमारी इंसी बहुत बहुत होती है कुछ नहीं करते हैं हमारे पैसे बरबाद हुए हमने का ठीक है हम लोगों को जाग रूप करेंगे बाकी आपकी इच्छा ठीक है इसक्रिन पर देख लिए मैंने लिखा है हमारे लेंड लाइन नं पाइंट वन कुष्चा नंबर है वेटा आपका पंदरा नंबर तिरकोड मिती पढ़ रहे हैं आपका अच्छा दस की अंसी आटी गड़ी करा कि एक सीध राजमार्ग नहीं से बोलेंगे सीधे राजमार्ग पर ठीक है राजमार्ग का मतलब होता है एक परकार से राष्ट पाउं जाएं थक दिसे मैं यहां खड़ा हूँ तो हम करें अपाद का मतलब पाइर जाहां पाद की और कुछ और मत समझेन समझ रहां नहीं उसके कहां तक जाता है पर तक आ किरा मीनार के सिखर पर खड़ा एक आदमी एक कार को 30 डिगरी के आउनमन कोण पर देखता है अब यह मीनार उपर है उसके अगर सिखर पर यानि उपर मीनार के ऊपर अगर कोई खड़ा है तो नीचे को देखेगा कार नीचे ही तो जाएगी न अब भाई मीनार बड़ी से होत से जाता है यानि वो क्या कहती है को सीधा सिधा है दिरे मिनार की हो जारी बाद का आनमन को조 साठन dio encouraging कि कॉर्ण के Beremaug कुर्या कायान के अगर हूं कि दिरे मीनार के बलब कर पास हий कॉर्षियो जान वो तेरा कि इस बिंदू से मीनार के पात तक पहुँचने में कार द्वारा लिया गया समय ग्याद कीजिए यानि जब कौंड साथ हंस हो जाता है उसके बाद जो समय लगता है कार को मीनार तक पहुँचने में वो समय बताईए तो बैटा सबसे पहले हम चित्र बनाएंगे इसमें चित्र ही हम होता है अगर आपने फिकर बना लिया तो आपने कोश्क्षन लगा लिया हम मान लेते हैं यह क्या एक मिनार है मिनार के उपर एक आदमी भी खड़ा है ध्यान देना मतलब ख़ड़ा है या बैठा है कुच्छ मान लो तुम हम यह मान लेते हैं क्या वेटा यह मिनार है मिनार को तुम कैसे भी मान सकते हो हम इसको ऐसे ही मान लिए कि क्या एक मिनार है तुम एक सीधे फिदी लाइन भी खिंच सकते हो इस पर मान लो कोई आदमी एक है खड़ा है वैठा है कैसे भी अवस्था में है यहां स कि तेसे यह सीधा का जारी राजमार्ग की तरप को आ रही है और यह अधमी यहां से देख रहा है का बन रहा है यही तो बता रहा था त Nagげust कुछ समय बाद यह कोंड जो 30 था वो बढ़के 60 हो जाता है यानि जब यह कार धीरी धीरे इसके और पास आ जाती है तो यह कोंड क्या होता है घर्ड जाता है और यह साथ हो जाता है समझ में आया आपको पता है अगर यह कार मीनार के जश्ट पैर तक पहुंच गई तो कौन कितना हो जाएगा नब्बे अंसका हो जाएगा क्योंकि इसके क्या हो गई पास पहुंच गई एकदम पास जैसे पहुंचती जाएगा वह इसे कौन बढ़ता जाएगा इसको मैं हुआ बनेगा नहीं वहाँ पर गंदा लगेगा यह ठीक है इनके नामकरण कर दीजिए आप कुछ भी लिख दीजिए एवी सीडी दीजिए है कोई दिक काद नहीं नहीं बस इतना ही बनाना था चित्र हो गया काम क्हतम क्या करने बिटा तेर्बूज APD में पहले चोटी तरमुज में और बड़े तिर्बूज में और इस तरह से पूरा हल कर डालेंगे फिक है यहा पर लिख == store कुछन कहो तो मैं हटा दू नहीं त्रहने दो कि छलो ठीक है यहां पर लिख लो हल कि दिख नहीं रहा है लिखो कोई दिक कर नहीं तिर भूज ए बी डी में कोंड डी बराबर साथ हंस और इसमें एक चीज और देखो बेटा सिर्फ कोण ही दिया है बाकी ना तो मिनार की उचाई दी गई है और ना ही हमें आधार दिया है कुछ नहीं दिया है लेकिन हमारे पास क्या है लंब और आधार है अगर इस पर कोण बनदा दिये क्या है लंब ये क्या है आधार है तो हम क्या कह सकते हैं लंब आधार टैन में ह होता है हम कहेंगे 10 थीटा बराबर लंब बटे आधार लंब में AB आधार में BD थीटा कमान देखो बेटा कौन 60 दिया है तो 60 रख दोगे AB और यह जो भी है इनमें हमें किसी कमान नहीं पता है तो हम क्या करेंगे AB अपान यह BD 10 60 कमान रूट 3 रखेंगे AB अपान BD हम पहले AB कमान यहां से निकाल लेंगे तो अंडरूट 3 इन्टू BD आएगा ठीक है भगवा यह कोईसा नमबर फ़स्ट हो गया इसमें कोई दिक्कत नहीं यहनि हमने AB कमान निकाल लिया अब हम बढ़के वाले तिर्भूज में लेंगे तिर्भूज ABC में यहां प सिर्भूज ABC में कोण C बराबर 30 संस समझना एंगल सी कितना बिटा 30 डिग्री है इसमें भी वही कंडिशन है सामने की बुझा लंब है नीचे की बुझा आधार है यानि इसमें भी हम कह सकते हैं 10 थीटा इक्वल लंब AB आधार C D यहां से कुछ समझते चलना तुम तो यह क्या हो जाएगा 10 थीटा कमान AB आपान सीडी AB कमान वन अपान रूट तीन और यह कितना हो जाएगा बिटा 33 कमान ओना पान रूट तीन A.B. अपान सीडी ऐसे हो गया यहां से समझना तुम थोड़ा सा देखो बवा समझना A.B. कमान हम यहां से इतना रख सकते हैं तुम्हें दिख रहा की नहीं रख सकते हैं ना इसमें कोई दिक्कत नहीं ना ठीक है डॉंट वरी चलो हम वहां ले चलते हैं इसको आगे पकड़के यहां किस कमान निकालेंगे हम यहां पे हम B.C. कमान निकालेंगे लेकिन यहां पे आप लोग थोड़ा कनफ्यूज होंगे देखो बवाबू यहां पे यह समझना हम पूरा पूरा A.B.C. अगर ले रहें तो हम यहां B.C. लिखेंगे ना C.D. नहीं लिखेंगे कहीं यह थोड़ा मिस्टेक हुआ है B.C. लिखेंगे क्योंकि हम पूरे पूरे तिर्भुज में ले रहें तो B.C. लेंगे बाबू ठीक है तो यहां से हम B.C. निकालेंगे तो यह अंडरूर्ट 3.A.B. आएगा क्या आएगा? B.C. आएगा अंडरूर्ट 3.A.B. अब यहां ध्यान देना जो B.C. है यह पूरा पूरा चाहे तो C.B. बोले या B.C. इसमें देखो दो पार्ट है एक C.D. है एक B.D. है है न? तो हम इसकी जगा पर C.D. धन B.D. भी लिख सकते हैं C.D. धन B.D. इक्वल अंडरूर्ट 3.A.B. ऐसा लिख सकते हैं? इसमें कोई दिक्कत नहीं ना भाया? नहीं. अब तुम्हें एक चीज समझे ना A.B. की जगा पर हम कुछ और लिख सकते हैं वो क्या? समी करण एक से A.B. की जगा पर रूर्ट 3.B.D. लिख सकते हैं नीचे दिख रहा है? तो यह आपको हो जाएगा C.D. धन B.D. इक्वल अंडरूर्ट 3. इन्टू अंडरूर्ट 3. और यह B.D. B.D. समझे रहा है ना? देखो बेटा इनको जोड लोगे तुम तो यह क्या आ जाएगा? भाई सीदी सी बात है यह जितना था उतना ही रहाएगा तीन का रूर्ट 3 में गुड़ा होगा तो 3 हो जाएगा और B.D. बस यह इतना ही रहाएगा C.D. धन B.D. इक्वल 3 B.D. ठीक है? देखो बेटा जब यह 3 B.D. इसमें से घड जाएगा यहां पर आगे जगा नहीं है हम इसको यहीं छोड के इसको मिटाएंगे लिखना चाहो तो लिख लो फटा पट साथ में ठीक है? इसको मिटा के हम यहां लाके इधर हल करेंगे नहीं तो कहूँ ऊपर हल कर दूँ चलो ऊपर हल कर देता हूं जाने तो नहीं मिटाऊंगा CD बराबर निकालेंगे यह BD जायगा इसमें घड़ जाएगा वो तुम्ह तुमें बहुत अच्छे से पता है पता है ना बदग यहिं निकालो फिर का करना है यहीं निकालो यह उपर है कर लो उपर कहा तक देख, यह दिख रहा है थिक है तो यहां देखो बेटा यहां से cd निकालेंगे समझना आप तुम cd बराबर हो जाएगा 3bd माइनस का bd 3bd वैसे लिख दिया यह bd उधर गया क्या हो गया माइनस हो गया तो बेटा यह cd बराबर तुम्हारा आजाएगा 2bd ठीक है cd कितना आगया 2bd आगया यानि bd अगर निकालना चाहो तो cd अपांट 2 हो जाएगा यहां फे तुम cd अपांट 2 equal bd निकाल लो यह equation number second हो गया इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को नहीं ना चलो question मैं हटाई देता हूं पहले मैंने इसको यहां तक किया equation number first find किया फिर मैंने यहां से यहां तक किया equation number second मतलब यहां तक किया यहां के बाद में just ऊपर किया तो second equation आ गया दोनों equation आ गया इनको लिख लो screenshot लेलो अब मुझे इधर जरूर मिटाना पड़ेगा इधर मिटाओंगा जल्दी करो हो गया चलो साथियों इसमें एक चीज दिया है वो मैं तुम्हें नहीं दिखाया अभी तक question में अगर तुम ध्यान से देखो तेहां cd command दिया है कैसे मैं question थोड़ा जूम करूंगा तुम ध्यान से देखो और फिर एक बार बढ़ो फिर मैं बताता हूं फिर इसको हल करता हूं question दिखरा तुमें देखो कह रहा है सुरू से पढ़ देता हूं एक सीध राजमार के एक मिनार की पाथ तक जाता है मिनार के सिखर पर खड़ा एक आदमी एक कार को तीस अंस के आउनमन कोण पर देखता है जो की मिनार की पाथ की और एक समान 30 था वहां से जब वह जहां कोंड 60 होता वहां तक जाने में 6 सिकंड का टाइम लेती है 6 सिकंड का टाइम लेती है मतलब यह कार पहले यहां थी तब कोंड 30 था यहां थी ना जब यहां से यहां गई तो six seconds का time लगा था कितना लगा था बैटा इतने में 6 second का time लगा था यहनि cd-mand 6 दिया था तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं यहाँ पर हम लिख सकते हैं समी करन्ड 2 से लिखो समी करन्ड 2 से अभी अभी आया है तुमारा bd equals cd upon 2 तो बेटा यहां से तुम निकाल लोगे CD कमान दो रखोगे यह 6 रखोगे बराबर 3 सिकेंड यानि हम कह सकते हैं कि BD बराबर कितना 3 सिकेंड और हमें BD ही तो निकालना था कि कार इस अस्थान से मिनार तक कितने देर में पहुचेगी न जखो आप लिखा मिनार के पाथ तक पहुचने में समय जो लग रहा है उसे घ्याद कीजिए लिख लेजिए इस क्रेंसाट ले लिजिए एक बार कोश्चन को फिर से पढ़ना तब ज्यादा समझ में आएगा कोई डाउट है तो कमेंट करके बताईए अगर अभी तक आपने PVR स्टटी को सब्सक्राइब नहीं देख लिजिए एक नजर में कच्छा 10 के बच्चों के लिए यह 50% की छूट जो 10 जनौरी तक है इसे 31 जनौरी तक बढ़ा दिया गया अगर आप कच्छा 10 में हैं तो आप 31 जनौरी तक इस को ले सकते हैं PBR स्टडी अप में जा करके आज ही जोईन कर लें अगले परसन की आधार से यहां पर थोड़ा सा मिस्प्रिंट हुआ है हमारे टाइपिंग माइस्टर ने आधार को अधर लिखा है जबकि क्या है आधार आधार मतलब बेस से एक सरल रेखा में चार मीटर और नौ मीटर की दूरी पर इस थी दो बिंदूओं से मीनार के सिखर के उन्नयन प बाजारी ना पहले एक मीनार बनाओगे यहां पर तिरकोड मिती में खास बात है हमें चाहे मीनार बनाना हो चाहे दीवाल बनाना हो चाहे कुत्ता बिल्ली बनाना हो चाहे जानवर बैल बनाना हो हम सब के लिए एक रेखा ही खीचते हैं मतलब समझ रहो सीधा सीधा रेखा क्विश्च जाता ऐसा नहीं कि हाँ पर कहा जाए कि मेनार तो हम यहां दिवाल नहीं बनाने लगेंगे घूल मटोल ठीक है यह क्या हो गया मीनार आगे देखें फिर से पढ़ते हैं कुश्चन जहां समझ में आ गया चित्र बन गया फिर इसको लगाना असान है सिर्फ और सिर कोमेटर की दूरी परिष्थि दो बिंदूओं से मिनार के सिखर के उन्नेयन कोण पूरक कोण है देखो पूरक कोण मतलब जानते हो कम्पलीमेंटरी एंगल पूरक कोण का मतलब दो ऐसे कोण जिनको जुड़ करके 90 होता है जैसे देखो पती-पत्नी पूरक होते हैं एक दू होना चाहिए तभी तो पूरक होंगे दूसरे के तो बस कुल मिला करके ऐसे आप समझ लो वैसे पूरक के लिए क्या चाहिए इसमें कोण में नब्बे अंस मतलब दो कोण जिनका योगफल नब्बे हो जाए जैसे देखो अगर मैं कहूं 60 हंस, 60 हंस का पूरक कोण क्या है त तो 50 हंस का पूरक कोण 50 में कितना जोड़ने की नब्बे हो जाए? đây है,50 जोडने पे नब्बे होगा यनि 50 का पूरक कोण कितना होगा? 40 होगा समझ गया ना यानि कहने का मतलब यह है इस फिगर में जो हमें बोल रहा था कि इसमें जो इनके कोण बनेंगे उन्नेन वो दोनों को जोड़ करके 90 ही होना चाहिए उससे जादा या कम नहीं होना चाहिए आईए ठीक है दो बिंदू बना लेते हैं यह पहला बिंदू है यह द सबते डीक इतना मीटर चलैंगे तो पहले यह ही मिलेगा न पर नौ मिटर मतलब यह समझते चलना बह Ó यार देखो यहां से यह क्या है यहÇार मीटर नहां तक है इसके बाद इह टोटल कितना है नुँपश्ट य strat यहनी नुव मीटर वाली दूरी इस पए आ रही है इस पे सिंपल सी बात है यह क्या होगा 90 माइनस थीटा होगा क्योंकि कह रहा है कि दोनों क्या है पूरक है बाइज सी बात है इसके बारे में थोड़ा और एक्स्प्लेन अगर मैं कर दूंग यहां समझो अगर एक कौन हमने मानलो 65 हंस मानलिया तो दूसरा कौन कितना होगा बाइज स चलिए ए बी और यह कितना हो जाएगा यहां पर नाम सी और यहां पर डी यह नाम लिखने के लिए इनका नाम करण के लिए मैंने थोड़ा सा इनको इधर उधर कर दिया ठीक है क्लियर अब हमें क्या करना है करा सिद्ध कीजिए मिनार की उचाई 6 मीटर है मतलब यह वाली यह भी कितना है बचवा 6 मीटर है यह हमें प्रूब करना है ठीक है कोई दिक्कत नहीं चलो कर लेते हैं आगे बढ़ो भाई फटाफट और खाव पियो नहीं पढ़ते टाइम चुप चाप के वाल पढ़ाई करो बस नहीं तो बहुत मार पड़ेगी जाने लो चलो देखो आगे अब क्या करेंगे इसको मिटाते हैं कहां गया मिटाने वाला देखे फिगर मैंने थोड़ा सही कर लिया इसमें साइड में जो यह 9 मीटर यहां थोड़ा कम जगा आ रही थी मैंने इसको पूरा पूरा कर दिया वच्छे दिख रहा है अब देखो इसको हम हाल करेंगे ठीक है सबसे पहले तिरभूज ए बी सी में पहले छोटे वाले में जो इन दिखक है यहां साइड में दिख्ञा ना यहां पर लिखो हाल कोगी सिरभूज ए बी सी में यहां पर आगर आप ध्यान दीजिये तो एंगल c थीटा है ना विटा कॉन c क्या है थीटा है और इसमें एक चीज और दिया है अब 2D यह चा़ार मीटर दिया है और ईबी हमें 6 meter प्रूब करना है उसे हमें लेना नहीं लिखना नहीं है तो हम इसमें क्या करेंगे AB कमान हमें रखना नहीं हमें 6 ले आना है ठीक है चाहे तो आप लिख लेना भले लेकिन उसको यूज नहीं करना है तो सीधी सी बात है हमें क्या क्या दिया है लंब दिया है और आधार दिया है जबकि लंब जो छे दिया उसे हमें लिखना नहीं है इसको फालतू में लिख दिया हूं हमें लाना है प्रूब करना है ठीक है तो हम क्या करेंगे लंब आधार 10 में होता बिटा तो हम लगाएंगे 10 थीटा बराबर लंब बटे आधार लंब यानि AB आधार मतलब BC थीटा का मान थीटा ही है क्योंकि इसमें कौन का मान तो दिया है नहीं कि दिया है नहीं दिया है नहीं तो हम कहेंगे कि 10 थीटा बराबर AB अपान 4 क्यों भाई यही दिया है न थीटा बराबर AB अपान 4 यह हो गया equation number first समी करण number पहला अब करेंगे तिरभूज ABD में ABD में पूरे-पूरे में लिखो कौन D बराबर 90 माइनस थीटा और इसमें बेटा BD दिया है 9 मीटर ठीक है इसमें भी वैसे ही सब कुछ करेंगे तो इसमें भी 10 90 माइनस थीटा बराबर आएगा लंब बटे आधार लंब यानि AB आधार यानि BD, BD का मतलब 9 क्योंकि BD नो दिया मैंने डारेक्ट रख दिया ठीक है तो बेटा देखो 90 माइनस थीटा आपने तिरकोड मिती पढ़ा है मैंने आपको बहुत बार पढ़ाया है आप सबको बहुत अच्छे से पता है कि 10 90 माइनस थीटा कॉट थीटा हो जाता है इसके बाद यहाँ आके हलकरों में बताता हूँ इदर साइड में चलो तो बेटा यह क्या हो जाएगा कॉट थीटा हो जाएगा क्या हो जाएगा यह यह कॉशण थीटा वराबर तो बैटा हम क्या करेंगे ? लिखेंगे a b upon 9 था देखो यहां से समझना मैं इसको कहीं और हल करके यहां लाके रख दूंगा क्योंकि यहां पर जगा थोड़ा कम है ना बाबू देखो मैं बताता हूं तुम्हें यह देखो 10 थीटा यहां हल कर रहा हूं यह कॉट थीटा को हम 1 upon 10 कर सकते हैं बोलो कॉट थीटा को 1 upon 10 कर सकते हैं 10 से 10 कर जायेगा को मिलाके 1 आयेगा क्या आयागा वह नएगा यहनी हम का है सकते हैं इंधर क्या वन और एकल अबी का होली स्कॉाइर हो जाएगा नीचे चार्न नमाही चाथिस हो जायेगा तिर्शां गुडा करोगे तो अबी बराबर कितना आये चे इतना तु कोई दिक्कत नहीं देख लो यशी जब इसका गुड़ा करोगे तुम AB स्कॉइर ऐन में करोगे तो AB स्कॉइर होगा और 6 श्कłिछ गड़ानि में करोगे तो 36 होगा फाइनल में यह एबी का स्कोइर बराबर 36 आयगा तो AB बराबर निकालोगे बेटा तो ये ऐसे आएगा ना स्कॉार हटे का अंडर उट लगेगा इसका बढ़ प्लस माइनस छे आएगा तो माइनस में तो होगी नहीं उचाई उसकी प्लस में ही होगी तो AB कमान 6 आगया अब नीचे लिख दो अताहसिद्ध हुआ मिनार की उचाई कितना है छे मीटर है ठीक है यही तो हमें सिद्ध करना था AB 6 लाना था न मैंने छे यूज नहीं किया कहीं बाद में लाया हूं न लिख दो अताहसिद्ध हुआ की उचाई कितना है छे मीटर इस तरह से आपका पूरा-पूरा चैप्टर नो खतम हो गया हम अगली क्लास में पढ़ेंगे ब्रित सरकल पढ़ेंगे ठीक है आप सभी मुझे कमेंट करके बताओ अगर कोई ब्रित दिया है जिसकी तिरिज्जा 5 cm दी है तो उसका ब्यास कितना होगा कोई बताएगा अगर कोई ब्रित दिया है जिसकी तिरिज्जा 5 cm है तो उसका ब् लेलो लिख लो पूरा पूरा हल हो गया हो गया चलो मैंने बहुत टाइम दिया आपको लिखने के लिए तो पिटा ये इंड हुआ आपका